चलो बेसिक से डिस्कस करेंगे। बायोटेक जिसको नहीं भी आता, जिसने अभी तक कुछ बायोटेक में नहीं पढ़ा, वो इस सेशन को देख लो। बेसिक्स और करंट अफेयर दोनों कवर हो जाएंगे यहाँ पर, ठीक है। तो सबसे पहला बेसिक यही है कि डीएनए होता क्या है सर। डीएनए की फुल फॉर्म है डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड और हमारा ये हेरिडिटरी मटेरियल होता है। डीएनए एक स्पाइरल स्ट्रक्चर होता है इस तरीके का और उसके दो स्ट्रैंड्स होते हैं। स्टूडेंट्स, ये जो दो स्ट्रैंड्स होते हैं ये बने होते हैं फॉस्फेट और शुगर के, ठीक है। इसके अलावा इसमें चार नाइट्रोजनस बेसिस होते हैं, फोर नाइट्रोजनस बेसिस, और ये नाइट्रोजनस जो बेसिस होते हैं इनका नाम है एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन और थाइमिन। एडेनिन थाइमिन के साथ बाइंड करता है डबल बॉन्ड से और ये जो बॉन्ड होता है इसे हम कहते हैं हाइड्रोजन बॉन्ड। ग्वानिन बाइंड करता है ट्रिपल बॉन्डिंग के साथ साइटोसिन से। ये स्ट्रक्चर बेसिक स्ट्रक्चर डीएनए का होता है। डीएनए अलग-अलग तरीके के होते हैं। हम जब बात करते हैं तो basic B DNA type of DNA की बात करते हैं, ठीक है। ये आपका जो स्पाइरल स्ट्रक्चर है इस तरीके का स्ट्रक्चर होता है। तो ये बेसिक्स हैं, बिल्कुल ये समझने वाली बातें हैं, अ, डिटेल में इसके नहीं जाना है, कम से कम इतना पता होना चाहिए। समझ में आ गया डीएनए क्या है। अब देखो डीएनए और आरएनए में भी डिफरेंस होता है। डीएनए आरएनए के डिफरेंस में ध्यान से देखिए कि जनरली, मैं हमेशा जब स्टेटमेंट बोलूँगा तो सोच समझ के बोलूँगा, ये जनरली बोला मैंने, क्या बोला मैंने, जनरली, ध्यान से सुनना आप। जनरली जब मैं कह रहा हूं तो डीएनए जनरली क्या होता है, डबल स्ट्रैंडेड, डबल स्ट्रैंडेड, ठीक है। लेकिन जनरली आरएनए क्या होता है, सिंगल स्ट्रैंडेड, एक स्ट्रैंड होगा। लेकिन क्या हमेशा ऐसा होता है? नहीं, हमेशा ऐसा नहीं हो सकता। डीएनए भी सिंगल स्ट्रैंडेड हो सकता है। तो यूपीएससी अगर डीएनए आरएनए के डिफरेंस में ये स्टेटमेंट आपको देता है कि ऑलवेज डीएनए डबल स्ट्रैंडेड होगा, तो देखिए वो स्टेटमेंट क्या है आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। ऑलवेज नहीं, जनरली। डीएनए के अंदर आप देखिए कि पहली बात तो एक स्ट्रैंड का बेसिक डिफरेंस हो गया। दूसरा डिफरेंस जो इसमें नाइट्रोजनस बेसिस हैं, एक नाइट्रोजनस बेस आता है थायमिन, जबकि थायमिन एब्सेंट होता है आरएनए के अंदर, आरएनए के अंदर होता है यूरासिल, ठीक है। तो ये हो गया आपका दूसरा डिफरेंस, ये पहला डिफरेंस, ये दूसरा डिफरेंस। तीसरा डिफरेंस जो डीएनए आरएनए के बीच में होता है वो है स्टेबिलिटी का। डीएनए जो होता है वो मोर स्टेबल होता है, जबकि आरएनए जो होता है वो होता है लेस स्टेबल। मतलब एनवायरनमेंट में अगर डीएनए और आरएनए को दोनों को रखते हैं तो बहुत तेजी से एकदम within fraction of seconds RNA क्या कर जाएगा, डिग्रेड कर जाएगा, लेकिन डीएनए उतनी तेजी से डिग्रेड नहीं करता। डन, तीसरा डिफरेंस। चौथा डिफरेंस होता है कि डीएनए आरएनए एक्चुअली कंटेन क्या करते हैं। तो डीएनए एक्चुअली इंफॉर्मेशन को, इन्फो को स्टोर करने के लिए यूज होता है, जबकि आरएनए यूज होता है उसे कोड करने के लिए। जनरल सेंस में बता रहा हूं मैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसे तो, जैसे कि एक सेंट्रल डोगमा आपने पढ़ा है Biotechnology में, नहीं पढ़ा है तो बता देते जल्दी से। सेंट्रल डोगमा क्या कहता है? सेंट्रल डोगमा सेंट्रल डोगमा ये कहता है कि जो डीएनए है, ये डीएनए कन्वर्ट होता है एमआरएनए में और एमआरएनए कन्वर्ट होता है प्रोटीन में। इसका मतलब सर कि डीएनए प्रोटीन बनाता है क्या? Answer is yes, DNA protein बनाता है। तो डीएनए से जब एमआरएनए में कन्वर्जन होता है तो उसे हम कहते हैं ट्रांसक्रिप्शन। अब ट्रांसक्रिप्शन वर्ड पर यूपीएससी क्वेश्चन पूछ चुका है, ठीक है, मैं पहले ही बता दूँ। So very good evening Sneha, very good evening doctor Sumant and to other students. Transcription पर ये क्वेश्चन यूपीएससी पास्ट में पूछ चुका है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, 5 साल 25 सवाल में मैंने एक्सप्लेन किया है, देख लेना। और जो एमआरएनए से प्रोटीन बनता है उस प्रोसेस को हम कहते हैं ट्रांसलेशन। कहाँ लिखा है सर ये? ये क्लास ट्वेल्थ की बायोलॉजी की एनसीईआरटी में मेंशन्ड है, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि कोई बहुत अनोखी चीज़ है, ये ट्वेल्थ की एनसीईआरटी में मेंशन्ड है, मतलब एग्जाम के लिए हमेशा तैयार रहो। प्रोटीन बनाने का काम डीएनए करता है। अब स्टेटमेंट आता है कि डीएनए हमेशा प्रोटीन बनाएगा, क्या ये स्टेटमेंट सही है? बिल्कुल नहीं। डीएनए हमेशा प्रोटीन बनाएगा ऐसा नहीं है, क्योंकि हमारे जो पर्टिकुलर सेल है, इस पर्टिकुलर सेल के अंदर जो हमारा न्यूक्लियस है और उस न्यूक्लियस के अंदर जो हमारा डीएनए है, क्या ये सारा डीएनए हमेशा प्रोटीन बनाता है? ऐसा नहीं है। पूरा का पूरा डीएनए प्रोटीन बनाएगा ऐसा नहीं होता। इसमें बहुत सा पोर्शन हमारे डीएनए के अंदर, हमारे जेनेटिक मेकअप के अंदर, न्यूक्लियस के अंदर ऐसा होता है जिसे हम कहते हैं junk DNA. Students, junk DNA का मतलब ये समझ लीजिए कि वो प्रोटीन नहीं बना रहा है, लेकिन असेंबली में, स्ट्रक्चर होने में, सपोर्ट करने में उसका कोई ना कोई रोल होगा। तो जंक डीएनए जब हम बोलते हैं तो मतलब वो प्रोटीन नहीं बना रहा, तो मतलब वो फ्रेगमेंट ऑफ डीएनए, वो फ्रेगमेंट ऑफ डीएनए जो प्रोटीन बनाता है उसे हम कहते हैं जीन। यूपीएससी ने परेशान किया तुम्हें जीन, डीएनए, क्रोमोसोम और ऐसे छोटे-छोटे शब्दों पे एट्थ क्लास, सेवन्थ क्लास के एनसीईआरटी में जो लिखा होता है, फंस जाओगे। तो अगर एक बहुत लंबी रस्सी है, इसी चीज़ को मैं थोड़ा सा और एक्सप्लेन कर देता हूँ, यहाँ कर देता हूँ। अगर एक बहुत लंबी रस्सी है डीएनए की, एक बिल्कुल पूरा बड़ा थ्रेड है, उस थ्रेड का मैं छोटा सा फ्रेगमेंट ले लूँ जो प्रोटीन बना सकता है, तो उसे मैं बोलूँगा जीन। तो जीन हेरिडिटरी मटेरियल है, हाँ जी है। डीएनए हेरिडिटरी मटेरियल है, हाँ जी है। क्लियर? कंफ्यूजन नहीं चाहिए मुझे। जीन और डीएनए जब मेरे स्टूडेंट्स को समझ में आ गया तो अब बात करते हैं क्रोमोसोम की। ये बेसिक्स बहुत ज़रूरी हैं क्योंकि अगर ये बेसिक्स पता होंगे तो आगे के टॉपिक्स भी आराम से समझ में आएँगे। 5-10 मिनट लगेंगे, जल्दी जल्दी बेसिक्स क्लियर कर लेते हैं। आते हैं तो भी अच्छी बात है, नहीं आते हैं तो कोई नया ना नया नया, एक ना एक नया पॉइंट जरूर मिलेगा आपको, ठीक है। वैसे भी तेज़ी से पढ़ा रहा हूँ। क्रोमोसोम क्या होता है? देखो, हमारी जो न्यूक्लियस होता है, जो न्यूक्लियस है उसके अंदर जो पर्टिकुलर डीएनए है वो ऐसा सिंगल एक स्ट्रैंड की तरह नहीं होता, वो बहुत ज़्यादा स्पाइरल लूप्ड में और बहुत ही ज़्यादा क्या कहते हैं फोल्डिंग्स के साथ होता है। तो जब वो इतना स्पाइरल फॉर्म में होता है तो उसे हम कहते हैं कंडेंस्ड फॉर्म, कंडेंस्ड, ठीक है। और वो कंडेंस्ड फॉर्म में जिस तरह से होता है उसे हम एक्चुअली क्रोमोसोम ना बोल करके कहते हैं क्रोमेटिन, क्रोमेटिन।
तो एक सेल है, एक सेल के अंदर आपने बोला कि सर ये न्यूक्लियस है, तो न्यूक्लियस के अंदर डीएनए ऐसे थ्रेड लाइक्स में पूरा स्पाइरल फॉर्म में है, तो वो क्या है, वो क्रोमेटिन है, वो कंडेंस्ड फॉर्म है कंपैरिजन टू एक डीएनए के रस्सी को खोलूं। लेकिन जब यही सेल डिवाइड करने जाती है, क्या करने जा रही है अब ये सेल, इस सेल को डिवाइड करना है, डिवाइड करना है, एक से दो सेल बननी है, तो उस पॉइंट ऑफ टाइम पे ये जो डीएनए होगा, जो क्रोमेटिन होगा, ये जो क्रोमेटिन होगा ये बहुत ही ज़्यादा एक्सेसिवली कंडेंस्ड हो जाएगा इनटू क्रोमोसोम। तो क्रोमोसोम अगर मुझे देखने हैं तो क्या मैं एक सेल को निकाल करके माइक्रोस्कोप से आराम से ऑब्जर्व कर सकता हूँ? Answer is no, answer is no. अगर मुझे क्रोमोसोम्स को ऑब्जर्व करना है तो मुझे ऐसी सेल को चुनना पड़ेगा जो अपने डिवाइडिंग फेज में हो। उस डिवाइडिंग फेज में जब वो सेल होगी तो उसे माइक्रोस्कोप में देख करके हम क्रोमोसोम्स को देख सकते हैं। तो अगर मैं थोड़ा सा इसको क्लीन करूं अभी, तो क्रोमोसोम कैसे दिखते हैं? क्रोमोसोम ऐसे वाई शेप्ड, ये इनफैक्ट एक्स शेप्ड स्ट्रक्चर्स होते हैं, बटरफ्लाई शेप्ड स्ट्रक्चर्स, और ये एक्सेसिवली स्पायरल फॉर्म ऑफ, बिल्कुल एकदम excessive condensed form of DNA ही है, डीएनए में भी क्रोमेटिन। तो एक तरफ हो गया आपका डीएनए, डीएनए के साथ बहुत सारे प्रोटीन्स हो गए जो उसके साथ बाइंड करेंगे और बन जाएगा क्रोमेटिन। क्रोमेटिन फॉर्म में डीएनए आपको दिखेगा जो नॉर्मल सेल में दिखेगा, लेकिन वही सेल जब क्रोम सेल डिवीजन वाले फेज में जाएगी तो डिवीजन वाले फेज में हमें क्रोमोसोम्स दिखेंगे, और ये क्रोमोसोम्स एक सेल के अंदर कितने होते हैं? एक सेल के अंदर ये 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं ह्यूमंस के अंदर। क्या सभी ऑर्गेनिजम्स के अंदर डीएनए होता है? आंसर येस है। क्या सभी ऑर्गेनिजम्स, मतलब वायरसेस वगैरह में आरएनए भी हो सकता है, अ, कुछ ऑर्गेनिजम्स में आरएनए हो सकता है, लेकिन डीएनए जनरली एक बैक्टीरिया में भी होता है, ह्यूमन में भी होता है, तो सब में जनरली डीएनए प्रेजेंट होता है। क्वेश्चन आता है कि क्रोमोसोम से देखिए क्वेश्चन आपके सामने प्रेपलैडर की तरफ से भी, अ, हमारे एडमिन की तरफ से भी आया है कि पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स कितने होते हैं ह्यूमन बॉडी में। तो answer to the question is, uh, 23 pair of chromosomes. तो इसका मतलब पेयर है तो आंसर 46 होगा अगर सिर्फ क्रोमोसोम्स का नंबर पूछा जाएगा, पेयर पूछा जाएगा 23 पेयर पूछा जाएगा। ठीक है, इतनी बात समझ में आई, ये बेसिक चीज़ें समझ में आई। यहाँ छोटी छोटी गलती मत करना, क्लास एट्थ नाइन्थ के एनसीईआरटी में दी हुई ये चीज़ें। अब स्टूडेंट्स 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स हर सेल में होते हैं, आंसर येस है। लेकिन जो सेक्स सेल्स होती हैं, सेक्स सेल्स कौन सी होती हैं? जैसे मेल्स में स्पर्म सेल होती है, फीमेल्स में एग सेल होती है, उसमें 46 क्रोमोसोम्स नहीं होते, 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स नहीं होते, सिर्फ 23 क्रोमोसोम्स होते हैं, सिर्फ 23। क्योंकि आगे जाकर के ये स्पर्म सेल और एग सेल फ्यूज करेगी तो 46 अपने आप ही हो जाएंगे, इसलिए इन्हें हम कहते हैं हैप्लॉइड सेल। टर्म मिला हमें एक हैप्लॉइड क्या होता है। ऐसे ही जब 23 पेयर बोलूंगा तो this is diploid. Terms clear, basics clear. चलो अब चलेंगे आगे। क्रोमोसोम समझ में आ गया, जीन समझ में आ गया, डीएनए समझ में आ गया, डन। इनमें डिफरेंसेस भी मैंने आपको पढ़ा दिए।
अब आते हैं रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी क्या होता है सर, आरडीटी, ठीक है। जे-, अ, ये आपका जो Biotechnology है उसको हम डिफाइन कैसे करेंगे, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी। अब शब्द को देखिए, आप रिकम्बाइन करने की कोशिश कर रहे हैं डीएनए को, तो डीएनए को हम रिकम्बाइन ही तो कर रहे हैं, सिंपल है। तो एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जेनेटिक मटेरियल जिसमें बाहर से हो सकता है कोई जेनेटिक मटेरियल हम लें, ऑर्गेनिज्म के अंदर उसे एनहेंस करने के लिए, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स को बढ़ाने के लिए किसी भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर इंट्रोड्यूस कर दें, या फिर उसे हम किसी तरीके से ऑल्टर कर दें। ऑल्टर करने का मतलब है, हो सकता है डीएनए में आप जब चेंजेस करने जा रहे हैं तो कोई पर्टिकुलर सेगमेंट ऑफ डीएनए आप डिलीट कर दो, कोई सेगमेंट ऑफ डीएनए आप ऐड कर दो, या फिर उसमें कोई मॉडिफिकेशंस कर दो। डन। तो ये सब क्या है, ये आपका हो जाएगा कि हमने डीएनए में ऑल्ट्रेशन कर दी। जब आप एडिशन की बात करेंगे, फाइनली बाहर से कोई चीज़, एक फ्रेगमेंट ऑफ डीएनए किसी और का उठा करके इसमें डालने की कोशिश करेंगे तो उसे हम क्या बोलेंगे, वैसे तो इसे बोलते हैं सिंपली फॉरेन डीएनए, लेकिन Biotechnology में एक टर्म होता है इसके लिए जो यूज़ होता है उसे हम कहते हैं ट्रांसजीन। तो अब अगर Biotechnology में आपसे बोला जाएगा transgenic organism, transgenic animal, transgenic plant, मेरे स्टूडेंट समझ जाना ट्रांसजेनिक मतलब वो जेनेटिकली मॉडिफाइड है, समझ गए। तो ट्रांसजेनिक एनिमल क्या है, ट्रांसजेनिक प्लांट क्या है, ऐसी छोटी-छोटी चीज़ें क्वेश्चन में अगर गलती से पूछता है तो घबरा मत जाना, ठीक है, पता लग गया आपको। अब रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी या हम Biotechnology की बात करें तो उसके टूल्स कौन-कौन से हैं, अगेन क्लास ट्वेल्थ के एनसीईआरटी में लिखा हुआ है ये। So please make a separate video on vaccines, this topic not covered in science and tech topics in PrepLadder app. Nikhil do not worry, vaccine अभी पढ़ाऊंगा, इस सेशन का खत्म करते करते वैक्सीन भी आ जाएगा आपको, ठीक है। I will try my best. Tools of RDT twelfth class के एनसीईआरटी में मेंशन्ड है। टूल्स में देखिए सबसे पहला टूल है रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स, ये क्या होते हैं, दूसरा है पॉलीमरेजेस और तीसरा है लाइगेजेस। मैंने कहा आपसे डीएनए में हमें ऑल्ट्रेशन करनी है, मतलब डीएनए में आपको क्या लगाना है, कट लगाना है, ठीक है। अगर डीएनए में कट लगाना है तो उसके लिए यूज होंगे रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स। रेस्ट्रिक्ट कर रहे हैं एंजाइम्स, ऐसे एंजाइम्स जो डीएनए में कट लगा रहे हैं। स्टूडेंट्स क्या है कि हम जैसे अपने कपड़े में कट लगाते हैं, कैंची लगा के अपना सूट बनवा लेते हैं, अपना पर्टिकुलर एक, अ, जो ड्रेस सिलवा लेते हैं, बिल्कुल ऐसे ही डीएनए में भी कट लगाए जा सकते हैं। लेकिन उन्हें कट लगाने के लिए, क्योंकि डीएनए हमें अपनी आंखों से तो नहीं दिख रहा, कट लगाने के लिए हमें मॉलिकुलर एंजाइम्स का यूज़ करना पड़ता है। ये जो एंजाइम्स होते हैं मॉलिकुलर एंजाइम्स, ये रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स होते हैं, स्पेसिफिक जाकर के, अ, स्पेसिफिक जगह पर जाकर के डीएनए में कट लगाएंगे। हमें कैसे पता लगेगा सर कहाँ कट लगा? क्योंकि ये पर्टिकुलर एंजाइम को हम पहले स्टडी करेंगे, देखेंगे कि जो डीएनए की सीक्वेंस है, डीएनए की सीक्वेंस अभी बताई ना सर ने, एक फ्रेगमेंट है और फ्रेगमेंट में भी डीएनए की सीक्वेंस में क्या है, नाइट्रोजनस बेसिस। सीक्वेंस किसकी है, ए टी जी सी की सीक्वेंस है।
ये जो सीक्वेंस है इसको स्टडी करके कहाँ कट लगाना है पता लगाया जा सकता है। उस ब्रांच ऑफ बायोलॉजी को जो जेनेटिक्स Biotechnology से रिलेटेड है उसे हम कहते हैं कॉम्प्यूटेशनल बायोलॉजी। ठीक है, आ जाएगा ये टॉपिक भी, डू नॉट वरी। जीनोमिक्स पर क्वेश्चन पूछा हुआ है यूपीएससी ने, प्रोटियोमिक्स, जीनोमिक्स, इस पर क्वेश्चन, ट्रांसक्रिप्टियोम, बायो इन्फॉर्मेटिक्स जिसे हम कहते हैं बायो इन्फॉर्मेटिक्स, उस पर क्वेश्चन पूछा हुआ है। ठीक है, दूसरा होता है पॉलीमरेजेस। अगर मान लीजिए हमें किसी पर्टिकुलर सीक्वेंस को रिपेयर करना है और एक जैसे आप समझिए आप घर बनाने जा रहे हो, घर बनाते हुए आपको बिल्डिंग बनानी है, बिल्डिंग बनाने के लिए आपको ब्रिक्स चाहिए, तो ब्रिक्स का काम कौन करेंगे, ये एटीजीसी काम करेंगे। और आपको लेबर चाहिए, ये लेबर क्या करेगी, एक के ऊपर एक ब्रिक लगाएगी तो बिल्डिंग बन जाएगी। इसी तरीके से ये पॉलीमरेजेस भी क्या काम करते हैं, इस तरीके के लेबर का ही काम करते हैं। ये इंश्योर करेंगे कि कट लगने के बाद जो पर्टिकुलर एक पर्टिकुलर नाइट्रोजनस बेस है, एटीजीसी है, उसे कहाँ लगाना है उसकी जिम्मेदारी ले लेते हैं ये, तो इन्हें हम कहते हैं डीएनए पॉलीमरेजेस। डन। और तीसरा है लाइगेजेस। लाइगेजेस मतलब सीमेंट। जब बिल्डिंग बनाने के लिए सीमेंट लगेगा तो ब्रिक्स एक के साथ जुड़ेंगी, तो बाद में सीमेंट जब सूख जाता है तो ब्रिक हिलाओगे तो हिलेगी नहीं। ये सीमेंट का काम लाइगेजेस करते हैं। अगेन ये भी एंजाइम्स हैं। ठीक है, तीन टूल समझ में आ गए। अब बात करते हैं रेस्ट्रिक्शन एंजाइम की। कहीं हमें करंट अफेयर डिस्कस करना है, बट ये बेसिक्स नहीं समझ में आए तो भी प्रॉब्लम हो जाएगी। रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स देखिए, ये एनसीईआरटी क्लास ट्वेल्थ का डायग्राम मैंने लिया है। रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स दो तरीके के होते हैं, एक होता है एंडोन्यूक्लिएजेस और दूसरा होता है एक्सोन्यूक्लिएजेस। बेसिक्स हैं बिल्कुल एकदम बेसिक्स क्लास ट्वेल्थ एनसीईआरटी के। एक्सोन्यूक्लियेसेस मतलब जब कट लगेगा तो एंड पर लगेगा, मतलब डीएनए के फ्रेगमेंट के एंड पर कट लगेगा। जो एंडोन्यूक्लियेसेस होते हैं, एंडोन्यूक्लियेसेस का मतलब है कट लगेगा बीच में, मतलब डीएनए के फ्रेगमेंट के बीच में कहीं कट लगाना हो तो, तो बीच में जब कट लगाएँगे तो एंडो, एक्सो, एग्जिट बाहर की तरफ याद हो जाएगा। ठीक है, अब जब कट लगते हैं तो कट लगने के, डीएनए में कट लगने के तरीके भी दो होते हैं। तो दो कट लगने के बाद दो तरीके के फ्रेगमेंट्स मिलेंगे। एक तो कट ऐसे लग सकता है कि भाई सीधे डीएनए में आपने जब कट लगाया, यहाँ कट लगाया, यहाँ कट लगाया और बाद में आपके डीएनए फ्रेगमेंट इस तरह से अलग हो जाएगा, राइट। इसे हम कहते हैं ब्लंट एंड प्रोड्यूस हुए, ब्लंट एंड। तो पहला क्या है, ब्लंट एंड। और दूसरा है जो ये डायग्राम पूरा का पूरा डायग्राम दिखाया हुआ है इस चीज पर, उसे हम कहते हैं स्टिकी एंड। तो पहला यहां लिख देते हैं ब्लंट एंड और दूसरा है स्टिकी एंड्स। अब ये डायग्राम किसका है, ये डायग्राम है स्टिकी एंड्स का। मतलब जब एंडोन्यूक्लिएजेस लगेंगे डीएनए के ऊपर तो जो एंड्स प्रोड्यूस होंगे वो स्टिकी होंगे। अब सर स्टिकी का मतलब क्या है? स्टिकी का मतलब ये है कि अगर ये डीएनए का फ्रेगमेंट है, देखिए मैं इसको यहाँ पर एक्सप्लेन कर देता हूँ, चलिए यहाँ कर देता हूँ, ठीक है। डीएनए का ये फ्रेगमेंट है, तो डीएनए के फ्रेगमेंट में सीक्वेंस है जी ए ए टी टी सी और इसके ऑपोजिट सीक्वेंस क्या होगी, जी ए ए टी टी सी। यही डायग्राम में भी एक्सप्लेन किया हुआ है, मैं इसी चीज़ को अलग से लिख रहा हूँ। स्टूडेंट्स ये जो सीक्वेंस है और ये जो सीक्वेंस है, क्या ये पैलिंड्रोमिक नहीं है? क्या वर्ड निकल के आया, पैलिंड्रोमिक।
पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस का मतलब होता है आगे से पढ़ो पीछे से पढ़ो एक जैसी है। मलयालम लिखते हैं ना हम, इंग्लिश में लिखते हैं, डालडा बोलते हैं ऐसे, आगे से पढ़ो पीछे से पढ़ो, वो लेटर्स बिल्कुल वैसे ही हो जाते हैं। तो जी ए ए टी टी सी इधर five dash two three dash अगर हम देखें, और यहाँ पर जो है ये इधर five dash two three dash read करें इस डायरेक्शन में या इस डायरेक्शन में, दोनों ही डायरेक्शन में हमें जी ए ए टी टी सी ही दिख रहा है। अब ये एक पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस है। इस सीक्वेंस को रिकॉग्नाइज करने के लिए एक स्पेसिफिक रेस्ट्रिक्शन एंजाइम जिसका नाम है, यहाँ एनसीईआरटी ने दिया हुआ है इको आर वन, ये पर्टिकुलर एंजाइम जाके कट लगाएगा। कट कहाँ लगाता है? जी और ए के बीच में, यहाँ पर। अब अगर फ्रेगमेंट्स बनेंगे तो देखिए ध्यान से फ्रेगमेंट्स कैसे बनेंगे। पहला फ्रेगमेंट जो बनेगा वो ऐसा बनेगा, ये अलग हो जाएगा, और दूसरा जो बनेगा वो मैं इस ग्रीन कलर से दिखा रहा हूँ, वो ऐसा बनेगा, वो यहाँ से अलग होगा। तो इस तरीके से दो फ्रेगमेंट्स अलग हो जाएँगे। तो आप देखिए कि ये वाला जो एंड प्रोड्यूस हो रहा है यहाँ पर, ये एंड कैसा है? ये स्टिकी एंड है, मतलब ये कॉम्प्लीमेंट्री, इसका जो आगे टी आना चाहिए या ए आना चाहिए वो है ही नहीं, बस इसे कहते हैं स्टिकी एंड्स। तो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स, एंडोन्यूक्लियसेस, एक्सोन्यूक्लियसेस दो तरीके के, सेंटर ऑफ द डीएनए में कट करेगा एंडोन्यूक्लियसेस, एंड पे करेगा एक्सोन्यूक्लियसेस। एंडोन्यूक्लियस से कट लगाएँगे तभी हमें स्टकी एंड्स मिल सकते हैं, नहीं तो हमें ब्लंट एंड्स भी मिल सकते हैं जिसमें, अ, फ्रेगमेंट, अ, सिंगल स्ट्रैंड लटका हुआ नहीं है। ठीक है, डन। बाकी एक्सोन्यूक्लियस से हमें ब्लंट एंड मिलेंगे, अ, एंडोन्यूक्लियस से ही हमें स्टिकी एंड्स मिलते हैं। डन। चलो ये बेसिक्स क्लियर हो गए। अब आते हैं Biotechnology के बेसिक प्रिंसिपल पर। अगेन क्लास ट्वेल्थ एनसीईआरटी का डायग्राम, ये चैप्टर पढ़ा दिया मैंने तुम्हें, दस मिनट लगेंगे, चैप्टर पढ़ लिया तुमने, ठीक है। नहीं भी पढ़ी अभी तक Biotechnology, नहीं भी समझ में आई, बेसिक्स क्लियर, मेरे स्टूडेंट्स के बेसिक्स क्लियर हो गए होंगे यहाँ पर। अब देखिए डीएनए की जब हम बोल रहे हैं Biotechnology का प्रिंसिपल, तो इसमें हम बेसिकली फॉरेन डीएनए ले रहे हैं और फॉरेन डीएनए को लेकर के हम इंट्रोड्यूस करना चाहते हैं किसी भी पर्टिकुलर, अ, मतलब, अ, कोई डीएनए है, उस डीएनए के अंदर हम फॉरेन डीएनए डालना चाहते हैं, ठीक है। तो अब फॉरेन डीएनए का एग्जाम्पल ले लेता हूं मैं कि इंसुलिन की जीन है, इंसुलिन प्रोटीन है, इंसुलिन बॉडी में नहीं होगा तो डायबिटीज़ हो जाएगी, बहुत इंपॉर्टेंट प्रोटीन है। इंसुलिन एज एन हार्मोन भी है, तो हार्मोन प्रोटीन्स होते हैं क्या? हाँ जी, हार्मोन्स प्रोटीन होते हैं। तो ऐसा हार्मोन, ऐसा प्रोटीन जिसकी इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, लोग यहाँ पर, अ, परेशान हो रहे हैं डायबिटीज़ से, मिलियंस ऑफ पीपल, तो क्यों ना एक Biotechnology इंडस्ट्री खोली जाए जिसमें हम आराम से इंसुलिन के प्रोटीन को प्रोड्यूस करें और इंजेक्शन बना बना के उसकी छोटी छोटी डोजेज मार्केट में बेचें। बन गई Biotechnology इंडस्ट्री। इसके लिए आपको एक फॉरेन जीन चाहिए और वो वाला फॉरेन जीन, वो वाला फॉरेन डीएनए जो इंसुलिन बनाता है, ठीक है। यही एग्जांपल ले लेते हैं। इंसुलिन बनाने वाला आपने फॉरेन डीएनए ले लिया, फॉरेन जीन ले ली, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, सीधे डायरेक्टली अगर ह्यूमन की बॉडी में डालेंगे और सो-, सोचेंगे कि इससे अपना प्रोटीन बन जाएगा, तो आंसर इज नो, क्योंकि ऐसे जो फ-, जो डीएनए होता है इसको अगर हम डायरेक्टली बॉडी में डालें तो ये डिग्रेड कर जाता है, ठीक है। ये क्या कर जाता है, डिग्रेड कर जाता है, इसलिए हम ऐसे इंजेक्शन नहीं ले सकते। हम क्या काम करते हैं, एक पर्टिकुलर बैक्टीरिया की सेल लेते हैं। बैक्टीरिया की सेल के अंदर एक स्ट्रक्चर होता है जिसे हम कहते हैं प्लाज्मिड।
प्लाज्मिड क्या होता है? प्लाज्मिड एक सर्कुलर डीएनए होता है। प्लाज्मिड एक सर्कुलर डीएनए होता है। बहुत अच्छे से हमने सीक्वेंसिंग करके इसके पूरे स्ट्रक्चर को समझ लिया है, साइंस ये कर चुकी है। अब हम इस पर्टिकुलर प्लाज्मिड को लेकर के इसके अंदर अपना फॉरेन जीन डालेंगे। तो आपको पीछे टूल्स मैंने पढ़ा दिए हैं। आपको सबसे पहले क्या करना है, कट लगाना है। तो आपने क्या लगाया, कट लगाया, दोनों जगह कट लगाया। एक ही तरीके के एंजाइम से कट लगाएंगे तो स्टिकी एंड्स भी एक ही तरीके के बनेंगे ताकि उन्हें बाद में जोड़ा जा सके। डन। एक बार यहाँ पर कट लगने के बाद आप क्या काम करेंगे, अपना फॉरेन जी, अ, डीएनए को इसके अंदर डाल करके लाइगेज नाम के एंजाइम से, जिसे मैंने सीमेंट बताया था, उसे जोड़ देंगे। अब ये देखिए यहाँ पर आपका फॉरेन डीएनए, फॉरेन जीन यहाँ पर इंसुलिन बनाने वाली ऐड हो चुकी है एक प्लाज्मिड के अंदर। अब प्लाज्मिड क्योंकि अपने साथ इस फॉरेन जीन को लेकर के जा रहा है, इसलिए हम इसे क्या बोल रहे हैं, फॉरेन डीएनए, और पूरे प्लाज्मिड को क्या बोल रहे हैं, वेक्टर। डन। इसे लेकर के हम अगेन बैक्टीरिया की सेल के अंदर डाल देंगे। यहाँ पर एस्चेरिचिया कोलाई एक बैक्टीरिया की सेल का एग्जाम्पल लिया है। ई कोलाई सबसे कॉमन बैक्टीरिया है। इसके अंदर जब हम इस प्लाज्मिड को डालते हैं, उसके अलग-अलग तरीके होते हैं। माइक्रो इंजेक्शन होता है, अ, इसमें हीट शॉक ट्रीटमेंट होता है, अलग-अलग ट्रीटमेंट्स होते हैं। एनसीईआरटी में एक लाइन में दिए हुए हैं, ठीक है, एक पर्टिकुलर छोटे से कॉलम में दिए हुए हैं, अ, Biotechnology टॉपिक के अंदर। Chapter number 11 and chapter number 12 of class, uh, NCERT class twelfth, ठीक है। इसके आपके Biotechnology के दो चैप्टर्स हैं। चैप्टर 12 जो है वो एप्लीकेशंस पे है, चैप्टर 11 है जो मैंने ऑलमो-, ऑलमोस्ट पढ़ा दिया है तुमको यहाँ पर। ये जो फॉरेन डीएनए है स्टूडेंट्स, अ, इसमें, अ, क्योंकि इस वेक्टर के डीएनए के साथ, जो प्लाज्मिड के साथ ये मिल चुका है, तो हमने क्या बोला, ये रिकम्बाइन कर गया है। और ये डीएनए कैसा है, रिकम्बाइंड डीएनए, इसीलिए तो ये रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी है। डन। अब ये जो पर्टिकुलर पूरा का पूरा रिकॉम्बिनेशन ऑफ द प्लाज्मिड है, इसको वापस से इस पर्टिकुलर ई कोलाई के अंदर डाल दो। ई कोलाई का तो ये प्लाज्मिड होता ही है। डन। ई कोलाई क्या काम करेगा, एक बैक्टीरिया की सेल है, एक मिनट में मल्टीप्लाई करेगी, मतलब 1 से 2, 2 से 4, 8, और एक घंटे में तो ये मिलियंस ऑफ कॉपीज बन जाएंगी इसकी। अब हर बैक्टीरिया के अंदर ये जो प्लाज्मिड है अपना ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन करेगा, जो मैंने पीछे पढ़ाया आपको, जिससे प्रोटीन बनता है। मतलब हर बैक्टीरिया की सेल के अंदर अब थोड़ा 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 अमाउंट ऑफ प्रोटीन, जो हमारा इंसुलिन नाम का प्रोटीन है, वो बन गया होगा। हमें क्या करना है, इन सारे बैक्टीरिया को निकाल करके उनको एट द एंड किल करना है, इनकी मेम्ब्रेन को रप्चर करना है, सारे कंपोनेंट को बाहर निकालना है, अपने प्रोटीन को आइसोलेट करना है जो हमें डिजायर्ड है। पहले तो सारे प्रोटीन्स निकाले जाएंगे, उन सारे प्रोटीन्स, बैक्टीरिया के भी प्रोटीन्स होंगे ना अपने, उन सारे प्रोटीन्स में से अपना वाला प्रोटीन, इंसुलिन वाला प्रोटीन, उसको प्यूरिफाई करेंगे, प्यूरिफाई करके एक्सट्रैक्ट करेंगे अपना डिजायर्ड बायोटेक प्रोडक्ट जो इंसुलिन है, बोतल में भरेंगे, मार्केट में बेचेंगे, बन गई Biotechnology इंडस्ट्री। सिंपल सा एग्जाम्पल है, तो बहुत ही बहुत ही आसान है बिल्कुल इसको समझना। अब आपने चाहे आप इंसुलिन बना लो, चाहे आप मिल्क प्रोटीन बना लो, आपको जो चाहिए ना आप आराम से बना सकते हो। Biotechnology एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है, एक ऐसा तरीका है, एक ऐसी ब्रांच ऑफ साइंस है, कुछ भी कर सकती है। आपका जो करंट अफेयर शुरू होता है उसमें एक टर्म है जिसे हम बोल रहे हैं जेनेटिक मॉडिफिकेशन टेक्नोलॉजी। अब जेनेटिक मॉडिफिकेशन, अब जब मैंने इतना दस मिनट पढ़ा दिया ना और कोई सुन रहा है उसको समझ में आएगा, जीन को हम मॉडिफाई कर रहे हैं। क्या कहना चाह रहे हैं हम इसमें? हम इसमें डायरेक्ट मैनिपुलेशन कर रहे हैं, डायरेक्ट मैनिपुलेशन ऑफ डीएनए, यही तो है। और बहुत से ऑर्गेनिजम्स का, प्लांट ले लो, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ले लो, ह्यूमंस की सेल्स ले लो, कुछ भी ले लो, उसका मैनिपुलेशन ही तो है। ये मैनिपुलेशन करने के लिए हमें जीन के अंदर, जेनेटिक्स के अंदर क्या करनी पड़ेगी, एडिटिंग करनी पड़ेगी। और इस एडिटिंग की जो अप्रोचेस है, जो कि हायर लेवल पर आप पढ़ते हैं और भी एडवांस लेवल पे पढ़ते हैं, उसमें से एक आता है क्रिस्पर केस नाइन। अगर कोई भी सीरियस एस्पिरेंट है जो इस बात को सुन रहा है तो उसे ये बात पता है कि क्रिस्पर केस नाइन कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यूपीएससी दो बार पास्ट में इस पर क्वेश्चन पूछ चुका है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, कुछ नहीं पता आगे भी पूछ ले दोबारा। दूसरा एडिटिंग का जो तरीका है वो है आपका एंडोन्यूक्लियेजेस। एंडोन्यूक्लियेजेस सर ने आपको अभी पढ़ा दिए, डन, एंडोन्यूक्लियेजेस अभी आपको पढ़ा दिए। और तीसरा एक तरीका होता है जिसे हम कहते हैं साइट डायरेक्टेड न्यूक्लियेजेस। अब देखिए न्यूक्लियेजेस इसमें लग ही रहा है, एज जब लग जाता है पीछे तो इसका मतलब एंजाइम होता है, और जब न्यूक्लियेजेस लगा दिया तो न्यूक्लियस के अंदर डीएनए में कट लगाएगा, दैट इज वेरी सिंपल. लेकिन साइट डायरेक्टेड का क्या मतलब है, ये चीज़ मैं अभी आपको आगे पढ़ाने वाला हूँ। तो ये जीन एडिटिंग के बेसिक तरीके हैं जेनेटिक मॉडिफिकेशंस करने के। इसमें बहुत सारे लॉज हैं, एक्ट्स हैं जो अप्लाई होते हैं। जैसे कि अगर मैं बता दूं तो बायोलॉजी डाइवर्सिटी एक्ट है 2006 का, इसके अलावा आपका ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक एक्ट्स है, सीड एक्ट है, और भी जो एक्ट्स हैं जो पर्टिकुलर मैं इस protection of plant varieties and farmers के लिए जो राइट्स के लिए जो एक्ट्स है, ये सब Biotechnology को यहाँ पर क्या है, लॉज इस तरीके से प्रोटेक्ट करते हैं कि Biotechnology का मिसयूज नहीं होना चाहिए। लेकिन इस, इस तरीके से हम एडिटिंग कर सकते हैं। अब आते हैं सीधे जीनोम एडिटिंग। इसका क्या मतलब है सर? जीनोम का मतलब हो गया sum up of the throughout genetic material, sum of DNA, sum of the genetic material. एक ऑर्गेनिज्म का जो पूरा जेनेटिक मटेरियल का सम है उसको हम जीनोम बोलते हैं, ठीक है, कलेक्टिवली। तो जीनोम की एडिटिंग में टॉपिक निकल के आता है genetically modified crops. Genetically modified crops के मतलब हुआ कि हम ऐसी क्रॉप्स प्रोड्यूस करने की कोशिश कर रहे हैं जिनमें हमने कोई ना कोई जेनेटिक मैनिपुलेशन करी है। हम ऐसा क्यों करना चाहते हैं? क्योंकि हो सकता है कि हमारी जो पर्टिकुलर क्रॉप है उसके अंदर कोई डिजीजेज लगती हों और इन डिजीजेज से हमें अपनी क्रॉप को प्रोटेक्ट करना है, पहला पॉइंट। दूसरा, हमारी क्रॉप को किसी भी तरीके का स्ट्रेस नहीं आना चाहिए। कैसा स्ट्रेस? ये स्ट्रेस हो सकता है जो आपका ज़्यादा पानी आ गया, ड्रॉट का स्ट्रेस हो गया, ठीक है, ये स्ट्रेस हर्बिसाइड्स का हो सकता है, ये स्ट्रेस पेस्टिसाइड्स का हो सकता है, ये स्ट्रेस किसी भी तरीके का, जैसे कि एक्सेसिव वाटर अगर डाल दें प्लांट में तो पानी तब, प्लांट तब भी मर जाता है, इस तरीके का स्ट्रेस हो सकता है। तो कुछ बायोटिक स्ट्रेस होते हैं, कुछ एबायोटिक स्ट्रेस होते हैं। हमें इन स्ट्रेस से अपने प्लांट को बचाना है। क्यों? क्योंकि हमें अपने क्रॉप्स की प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज करना है। डन। इसमें एक एग्जाम्पल है बीटी कॉटन का, अभी पढ़ा दूंगा, ज़्यादातर स्टूडेंट्स को बात पता होती है, लेकिन और भी एग्जाम्पल्स हैं विच आई गिव you. लेकिन न्यूज़ क्या है, न्यूज़ सुनो। न्यूज़ ये है कि डिपार्टमेंट ऑफ Biotechnology डीबीटी ने अभी रिसेंटली अपनी कुछ गाइडलाइंस इशू करी हैं और ये गाइडलाइंस हैं for the safety assessment of genome edited plants 2022। ये ऐसा करा है सेफ्टी गाइडलाइंस में, इसलिए ये मॉडिफिकेशंस करी हैं ताकि आराम से जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स पर रिसर्च हो सके और उन्हें ईजिली हम मार्केट में ला सकें। ये गाइडलाइंस इसलिए हैं और ये थोड़ा सा गाइडलाइंस ने क्या काम किया है, चीज़ों को ईजी किया है, लीनियंट करा है ताकि हम जो है रिसर्च इसमें फोकस कर सकें। डन। आज तक इंडिया में कौन सी पर्टिकुलर क्रॉप है जिसको कमर्शियली अप्रूव किया गया है genetically modified, that is particular BT cotton. BT cotton को तो हमने बहुत अच्छे से जो कमर्शियलाइजेशन है करा है, लेकिन बाकी क्रॉप्स को नहीं किया है, जिसमें एक एग्जाम्पल अब जो सामने आ रहा है वो है D M H eleven mustard का। वो पढ़ाता हूँ अभी मैं जल्दी से। इस गाइडलाइंस में क्लियरली मेंशन किया गया है कि जीनोम एडिटेड प्लांट्स जो फॉल कर रहे हैं under the category of site directed nuclease S D, S D N one और एस डी एन टू, इन्हें एग्जेम्प्ट करते हैं। अब आपने न्यूक्लियसेस ही नहीं पढ़ा, तो न्यूक्लियसेस नहीं पढ़ा तो फिर आपको टॉपिक समझ में आने में मुश्किल होगी डेफिनेटली। न्यूक्लियसेस अब मैं पढ़ा चुका हूँ, तो अगर मैं अपने स्टूडेंट्स को न्यूक्लियसेस पढ़ा चुका हूँ तो अब साइट डायरेक्टेड न्यूक्लियसेस क्या होते हैं और उसमें एस डी एन वन और टू का क्या मतलब है उसे समझेंगे। ओके, और ये जो पर्टिकुलर गाइडलाइंस हैं उन्होंने इसे एग्जेम्प्ट किया है, उसका रीजन भी दूंगा मैं। सबसे पहले बात करते हैं साइट डायरेक्टेड न्यूक्लियसेस टेक्नोलॉजी का मतलब क्या है। सीधा डायग्राम पे आओ, cut the whole story short. Diagram में ध्यान से देखो, ये पर्टिकुलर डीएनए है, तो हम क्रोमोसोम लिख रहे हैं, क्रोमोसोम को ओपन अप करेंगे तो वो डीएनए हो जाएगा। इसमें अगर हम कट लगाना चाहते हैं, क्या कहना चाह रहे हैं हम, साइट डायरेक्टेड न्यूक्लियस, न्यूक्लियस मतलब डीएनए में कट लगाना चाह रहे हैं, स्पेसिफिक साइट पे लगाना चाहते हैं। सिंपल एंडोन्यूक्लियस का टाइप ही है ये, लेकिन स्पेसिफिक साइट पर जाकर के ये क्या लगा रहा है, डीएनए के अंदर यहाँ पर कट लगा रहा है। हम ऐसा कट क्यों लगाना चाहते हैं? क्योंकि हो सकता है किसी पर्टिकुलर जीन में कोई डिफेक्ट आ गया हो, या उस डिफेक्ट की वजह से वो जीन, पहली बात डिफेक्ट आने की वजह से उसमें म्यूटेशन हो गई हो, म्यूटेशन एक पर्टिकुलर नाइट्रोजनस बेस में हो गई हो, तो सिंगल पॉइंट म्यूटेशन बोलते हैं उसको हम Biotechnology में। डन। ऐसी म्यूटेशंस को हटाने के लिए हम साइट डायरेक्टेड ये न्यूक्लियेजेस यूज कर सकते हैं। अगर हम इस केस में, जब मैं वन बोल रहा हूँ तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जब हम कट लगाते हैं और कोई फॉरेन डीएनए इंट्रोड्यूस नहीं कर रहे, हम बस कोशिश कर रहे हैं कि जो हमारा डीएनए है उस पॉइंट ऑफ जगह पर अगर हम उसे रिपेयर करना चाहते हैं या फिर उस सीक्वेंस में से कोई एक नाइट्रोजनस बेस या दो नाइट्रोजनस बेस हम डिलीट करना चाहते हैं, तो इसकी वजह से क्या होगा, कोई फंक्शन गेन हो सकता है, कोई फंक्शन लॉस हो सकता है। सर ये लॉस और गेन कैसे समझ में आया? इसका मतलब ये हुआ कि किसी ना किसी प्रोटीन में गड़बड़ी हो जाएगी और वो प्रोटीन अगर प्लांट को नुकसान पहुंचा रहा था तो इसका मतलब अब वो रिपेयर हो जाएगा, क्योंकि अब वो नुकसान नहीं पहुंचा पाएगा, हमने डिलीट कर दिया प्रोटीन, वो सीक्वेंस डिलीट कर दी तो प्रोटीन नहीं बनेगा। अगर हमने उस पर्टिकुलर प्रोटीन को देखें तो फ़ायदा हो रहा था, तो कुछ चेंजेस करने से अगर प्रोटीन की वजह से फ़ायदा होने लगेगा प्लांट को तो वो भी अच्छी बात है, ठीक है। तो इन ऑल द केसेस हम जीन लेवल पर मॉडिफिकेशंस करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हमने कोई फॉरेन डीएनए इंट्रोड्यूस नहीं किया है। जब हम नहीं करते कोई फॉरेन डीएनए इंट्रोड्यूस तो उसे हम कहते हैं साइट डायरेक्टेड न्यूक्लियेजेस एस डी वन, ठीक है। अब हम बात करेंगे एस डी एन टू की। एस डी एन टू में क्या होता है, इसमें एडिटिंग इन्वॉल्व करती है small DNA template to generate specific changes. इसमें भी हम स्पेसिफिक चेंजेस करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हम जेनेटिक मॉडिफिकेशंस इसमें कर रहे हैं, पर कोई हम फॉरेन जीन नहीं डाल रहे। याद रखिएगा, फॉरेन जीन नहीं डाल रहे। किसी फॉरेन जीन का मतलब कहीं बाहर की किसी और प्लांट की, किसी और, अ, एनिमल की कोई और जीन हम इसमें नहीं डाल रहे, लेकिन हमने डीएनए तो लिया है, डोनर डीएनए लिया है, वो उसी प्लांट का भी हो सकता है या वो उसी के डीएनए से रिलेटेड हो सकता है। यहाँ तो कोई डोनर डीएनए लिया ही नहीं था S D, S D N one में। एस डी एन टू में डोनर लिया है और उसकी वजह से जो हम करेक्शंस करने जा रहे हैं जीन एडिटिंग में वो एस डी एन टू हो गया। एस डी एन थ्री क्या होता है? एस डी एन थ्री में स्टूडेंट्स हम foreign gene, foreign DNA introduce करते हैं। तीन मेथड्स मैंने आपको समझाए, अब इसकी डिटेलिंग में चलते हैं। S D N sequence specific nucleases भी बोलते हैं इनको। अब इस पर क्वेश्चन आए या इस पर क्वेश्चन आए, कंफ्यूज नहीं होंगे। इसका मतलब है कि ऐसी प्रैक्टिस जिसमें डीएनए को स्ट्रैंड को हम तोड़ रहे हैं, कट लगा रहे हैं, क्लीवेज कर रहे हैं, उसमें अफेक्ट कर रहे हैं पर्टिकुलर जीनोम एडिटिंग के लिए, ताकि इससे कोई ना कोई हमें फ़ायदा मिल रहा हो। वो फिर साइंटिस्ट देखेंगे कि उससे फ़ायदा किस तरीके का मिल रहा है। कोई हर्बिसाइड टॉलरेंस अगर किसी प्रोटीन की वजह से बढ़ सकती है, मिल सकती है, तो वो सब स्टडी का पार्ट होता है और स्पेसिफिक टू क्रॉप होता है, हमें डिटेल में नहीं जाना।
S D N technology advantage of the target DNA break, host natural repair mechanism. जब भी डीएनए में हमारे कट लगता है, हमारे डीएनए में, हमारी सेल्स में भी तो चोट लग सकती है, तो अपने आप सेल्स रिपेयर कर लेती है, डीएनए अपने आप रिपेयर करता है, पॉलीमरेज उसमें हेल्प करते हैं, जिसे लेबर मैंने बताया था, सीमेंट लगा लगा के बिल्डिंग ब्लॉक्स लगा रहा है। तो ये चीज़ भी यहाँ पर एग्जैक्टली ऐसे ही होती है। स्पेसिफिक स्मॉल चेंजेस हम बस करने की कोशिश कर रहे हैं डीएनए में कट लगा करके। ये है साइट डायरेक्टेड न्यूक्लियसेस। अब हम बात करेंगे एस डी एन वन और टू के बारे में। They do not involve alien genetic material. यही यूपीएससी पूछेगा, अगर उसे पूछना होगा तो यही पूछेगा एग्जैक्टली। और एस डी एन थ्री जो है इसमें फॉरेन जीन है जो फॉरेन ओरिजिन की है। डिफरेंस सामने सामने क्लियर कर दिया है मैंने, याद कर लो इसको। तो एस डी एन वन और two do not produce any new plant variety. क्यों नहीं प्रोड्यूस हो रही न्यू प्लांट वैरायटी? क्योंकि फॉरेन जीन ही नहीं है। अब जब इसमें कोई फॉरेन जीन इस तरीके का फॉरेन डीएनए ही नहीं पड़ रहा, तो करोगे ना तुम गाइडलाइंस में इसको एग्जेम्प्ट। जरूरत ही क्या है इस पर रेगुलेशन लगाने की, इसमें तो फॉरेन जीन ही नहीं आ रहा। तो स्टूडेंट्स इसलिए यहाँ पर इसे एग्जेम्प्ट किया गया है। I hope आपको समझ में आया। देखो एस डी एन वन और एस डी एन टू को क्यों यहाँ पर एग्जेम्प्ट किया गया है, I hope अब आपको ये लाइन समझ में आई होगी। ठीक है, चलो आगे चलते हैं एस डी एन थ्री में। अगर हम इसमें भी जेनेटिकली मॉडिफाइड, अ, ऑर्गेनिजम्स के लेजिस्लेशन को लगाना चाहें तब कब लगेगा वो? पहली बात तो इसमें फॉरेन जीन होगा, लेकिन ये पर्टिकुलर जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म भी कब बोला जाएगा या इसमें, इसमें लॉज और एक्ट कब लगेंगे? जब कम से कम 20 बेस पेयर का हम पर्टिकुलर जीन साइज इंसर्ट करते हैं। सर अब ये बेस पेयर क्या होते हैं? अभी तो पढ़ाया, ए और टी मिलकर के एक बेस पेयर है, जी और सी मिलकर के एक बेस पेयर है, और दोनों को कलेक्टिवली देखेंगे तो ये दो बेस पेयर है। ऐसा आपका डीएनए का या जीन का लेंथ जिसमें कम से कम नहीं तो 20 बेस पेयर्स आ रहे हों, ऐसा लेंथ मिनिमम चाहिए, तब जाकर के हम उसे जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म लेजिस्लेशन में इंक्लूड करेंगे। ठीक है, ये बेसिक्स हैं स्टूडेंट्स। यहाँ तक का आपको टॉपिक एसडीएन का I hope समझ में आया होगा। ये साइट डायरेक्टेड न्यूक्लियसेस क्या होते हैं। टाइम की लिमिटेशन है, आगे चलते हैं। जीन एडिटिंग पर आते हैं, सिंपल इसके बेसिक्स पर। इसको डिफाइन करते हैं। ये manipulation of the genetic material है लिविंग ऑर्गेनिज्म के रिस्पेक्ट में, जहां आप डिलीट कर रहे हो, रिप्लेस कर रहे हो, इंसर्ट कर रहे हो डीएनए के सीक्वेंस में, ठीक है। और टिपिकली आप एम कर रहे हो कि आप इंप्रूव करो क्रॉप को। Simple basic definition.
मेंस में काम आएगी लिखने में, ठीक है। न्यूज़ क्या है? न्यूज़ 2020 के केमिस्ट्री के नोबेल प्राइज़ की है, जहां पर इमैनुएल और जेनिफर, ये दो साइंटिस्ट को हम क्या बोलते हैं, इनको हम न्यूक्लियर, अ, ये, अ, नोबेल प्राइज़ देते हैं। नोबेल प्राइज़ हम देते हैं किसमें? CRISPR Cas nine genetic scissor में। अब जैसे हम लिटरली कैंची से अपने कपड़ों को काट करके सूट सिलवा लेते हैं, ऐसे ही हम मॉलिक्यूलर लेवल पर डीएनए में भी तो कट लगा रहे हैं, तो ये सीजर्स ही तो हैं, इसलिए इन्हें हम जेनेटिक सीजर्स बोलते हैं। और ये कट पेस्ट एकदम जेनेटिक सीक्वेंस में कट पेस्ट ही है एक तरीके से देखा जाए, लेकिन इसे करना वो ही बहुत मुश्किल चीज़ थी और उसको अचीव किया इन्होंने एक तरीके के एंजाइम से, और उस एंजाइम का नाम है केस नाइन। अब क्रिस्पर केस नाइन कैसे काम कर सकता है या करता है, ये चीज़ आपसे पूछी जा सकती है। क्रिस्पर केस नाइन होता क्या है ये आपसे पूछा जा चुका है, बस मॉलिक्यूलर सीजर उसका आंसर था। इसमें होता क्या है कि क्रिस्पर जो होता है ये पूरे डीएनए पर अपना, अ, वो लगाएगा, एकदम चेक लगाएगा कि देखेगा, देखूं जरा कट कहाँ लगाना है, तो ये चेक करेगा पूरे डीएनए के फ्रेगमेंट को, जहां पर स्पेसिफिकली कट लगाना होगा वहां जाकर के रुक जाएगा और केस नाइन को बोलेगा चल भाई एंजाइम मैंने तेरे लिए जगह ढूंढ ली है, जाकर के कट लगा दे। कट एग्जैक्टली लगाएगा कौन? केस नाइन, लेकिन ढूंढेगा कौन? क्रिस्पर। तो क्रिस्पर एक्चुअली में है क्या, इसकी फुल फॉर्म क्या है? That is clustered regularly interspaced, interspaced, uh, short palindromic sequences या पैलिंड्रोमिक रिपीट्स। डन। क्रिस्पर की आपको आई होप डेफिनेशन क्लियर हो गई है। uh, ये clustered regularly interspace short palindromic repeats है। मतलब पैलिंड्रोमिक मतलब मैंने अभी आपको बताया था, आगे से पीछे से सीक्वेंसेस को पढ़ोगे तो वो एक जैसे दिखेंगे और वो भी शॉर्ट और वो क्लस्टर्स में होंगे। इस तरीके की चीज़ जहां मिल जाएगी वहां पर कट लगेगा और वो केस नाइन वो कट लगाएगा। ठीक है, कैसे काम करता है इस फोटोग्राफ से समझते हैं। क्रिस्पर केस नाइन आइडेंटिफाई करेंगे टारगेट डीएनए को। इसमें जो पर्टिकुलर डीएनए की सीक्वेंस है ये मैंने यहाँ दिखा दी, और जो पूरा का पूरा प्रोटीन या एंजाइम है वो केस नाइन आपको बड़ा सा दिख रहा है। ठीक है, इस पर ये जाकर के क्या लगाएगा, वहां पर जाकर के इस स्पेसिफिक सीक्वेंस पर जाकर के अब इसने गाइड कर दिया केस नाइन को कि यहाँ कट लगाना है। तो देखिए कट लगा दिया किसने, केस नाइन ने। और कट लगाने के बाद अब साइंटिस्ट इसके बीच में जब कट लग गया है, जो भी फॉरेन जीन लगानी है, जो भी इंट्रोड्यूस करना है वो यहाँ पर इंट्रोड्यूस कर देंगे एंड अल्टीमेटली लाइगेजेस से इसको सील कर देंगे। सिंपल चीज़ है, नथिंग कॉम्प्लिकेटेड, बहुत ही सिंपल है टॉपिक। ठीक है, आई होप इससे रिलेटेड कोई अगर डाउट है तो आप पूछ लीजिए, नहीं है तो आगे बढ़ते हैं, सीधे सीधे चलते हैं। CRISPR Cas nine simple topic था। एक न्यूज़ में टॉपिक आता है जिसे हम कहते हैं बेस एडिटिंग।
ठीक है, बेस एडिटिंग क्यों न्यूज़ में था? क्योंकि यूनाइटेड किंगडम में सक्सेसफुली साइंटिस्ट ने ये टेस्ट की, टेस्ट किया कि एक नए तरीके की कैंसर थेरेपी जिसे वो बेस एडिटिंग नाम से बोल रहे हैं, वो उन्होंने करी। और वो पर्टिकुलर टाइप ऑफ कैंसर, कौन सा कैंसर था? दैट इज ब्लड कैंसर। और ब्लड कैंसर में भी कौन सा? T cell acute lymphoblastic leukaemia. ठीक है, ये टॉल, टी ऑल नाम से हम इस तरह के कैंसर को बोलते हैं, T all, that is T cell acute lymphoblastic leukaemia. Leukaemia is the word for blood cancer. ठीक है, टी ऑल एक तरीके का ब्लड कैंसर है जिसमें जो टी सेल्स होती हैं, टी सेल्स मैंने पिछले सेशन में भी पढ़ाया था आपको, इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए ये टी सेल्स होती हैं, लिम्फोसाइट्स हैं एक्चुअली में, और ये डिस्ट्रॉय करने लगेंगी आपके हेल्दी सेल्स को। मतलब आपकी ही जो टी सेल्स बन रही हैं, बोन मैरो में ये सेल्स बनती हैं, मैं ये भी बता दूं आपको, टी सेल्स बोन मैरो में बनती हैं। और थाइमस, थाइमस जो यहाँ पर होता है हमारे एक ट्रायंगुलर, अ, ऑर्गन, इस थाइमस पर जाकर के ये क्या करती है, डिफरेंशिएट करती है। डिफरेंशिएट होने का मतलब है ये अपना काम, अपनी फंक्शनिंग अच्छे से करना शुरू करती है। ठीक है, तो हम इसे बोलते हैं कि ये जो है हेल्दी सेल्स को मारना शुरू कर देती है टी सेल्स, उस तरीके का ब्लड कैंसर है। अब इसका ट्रीटमेंट किया इन्होंने, अ, कैंसर थेरेपी बेस एडिटिंग से। अब मुझे इस टॉपिक को इतने डिटेल में पढ़ाने की ज़रूरत ही नहीं है। बेस एडिटिंग क्या होता है ये तुम समझ चुके हो। जब एक बेस पेयर की बात कर रहे हैं सर यहाँ पर, तो किसी बेस में हम बस चेंजेस कर देंगे और बेस में वो चेंजेस करके हम उस पर्टिकुलर सेल को क्योर कर सकते हैं। इसके लिए जानने की ज़रूरत है कि सर कैंसर में होता क्या है। कैंसर में एक्चुअली में होता यह है कि हमारे जेनेटिक मटेरियल में, हमारे डीएनए में जगह-जगह क्या हो जाती हैं, म्यूटेशंस हो जाती हैं, डीएनए में चेंजेस आ जाते हैं। सिंपल भाषा में बात करेंगे एकदम सीधे-सीधे, ये म्यूटेशंस वैसे तो हमारे डीएनए में सभी के होता ही रहता है, कोई फर्क नहीं पड़ता, और हमें पता है कि हमारा मैक्सिमम जो डीएनए है वो जंक है वैसे भी, और उस जंक से कोई प्रोटीन तो वैसे भी नहीं बन रहा, तो करते रहो भाई चेंजेस, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन जब ये म्यूटेशंस उन जीन्स में हो जाती हैं जो प्रोटीन बनाती हैं, तो ये म्यूटेशंस फिर क्या काम करती हैं, सेल जो होती है उसको डिवीजन करना है, है ना। अगर एक सेल अपना डिवीजन करने के बाद भूल जाए कि कितना डिवीजन करना है, एक से दो, दो से चार, और अब यहाँ पर उसे रुकना था पर वो रुक ही नहीं रही, तो कह रही नहीं रुकना भाई, हमारे अंदर म्यूटेशंस हो गए हैं, हमें तो और, अ, डिवीजन करना है, और वो करते करते डिवीजन करते करते भूल जाए कि डिवीजन को स्टॉप भी करना है, तो एक मास ऑफ सेल बन जाएगा और उस मास ऑफ सेल को हम बोलते हैं ट्यूमर।
ठीक है, तो ट्यूमर बेनाइन ट्यूमर, वर्ड क्या होता है? बेनाइन ट्यूमर। हिंदी फिल्मों में दिखाते हैं कि अभी तो इनिशियल स्टेज है, ट्यूमर से अभी बच सकते हैं। क्यों बच सकते हैं? क्योंकि वो लोकलाइज्ड है, बेनाइन लेवल पर है। लेकिन वहीं जब वो ट्यूमर मेलिग्नेंट लेवल पर चल जाता है, मेलिग्नेंट, तो उसे हम बोलते हैं malignant tumour, M A L I G N A N T. Malignant tumour जो होता है वो फैलता है, और जब वो फैलता है तो बॉडी के ऑल सेल्स में जाता है और ऑर्गन्स में जाता है, तब उसको क्योर करना मुश्किल होता है, वो लास्ट स्टेज हो जाती है। ठीक है, सिंपल सी बात है। ब्लड कैंसर यहाँ पे डिस्कशन हो रहा है। बेस एडिटिंग मेरे स्टूडेंट समझ जाएंगे कि अब म्यूटेशंस को क्योर करने की कोशिश हो रही है बेस लेवल पर। एक सिंगल बेस पेयर पे भी अगर मुझे कोई चेंजेस करने हैं तो अब मैं वो उस लेवल पर जाकर के चेंज कर सकता हूँ। और यूके में ब्लड कैंसर के रिस्पेक्ट में ये रिसर्च हुई है। डन, समझ में आई गया आपको? अब जो बेसिक चीज़ें हैं जो मैंने पीछे भी बताई आपको कि डीएनए है, डीएनए से आरएनए बनेगा, आरएनए से हमारे प्रोटीन्स बनते हैं, ये बात आपको पता है। अब इस पर्टिकुलर डीएनए में कोई चेंज हुआ तो प्रोटीन में चेंज हुआ, वही प्रॉब्लम्स हैं। प्रोटीन सेल डिवीजन में रोल प्ले करते हैं, सेल डिवीजन में गड़बड़ हो गई भैया वो कैंसर हो गया। तो ये पर्टिकुलर जो एंजाइम्स हैं, अब इनके नाम एक बार देख लीजिए, साइटिडिन डीअमाइनेज, एडिनोसिन डीअमाइनेज। अब ये डीअमाइनेज क्या काम करेंगे? एडिनो, एडिनोसिन जो एडिनिन है, जो एटीजीसी में ए है, अगर वहां गड़बड़ी हो रही है तो उस पर अटैक करके उसे चेंज करने की कोशिश कर रहा है ए से जी में। यहाँ पर अगर साइटिडिन डीअमाइनेज ले रहे हैं तो ये क्या काम कर रहा है, सी से यू में चेंजेस करने की कोशिश कर रहा है। हम at the end base level पर उसको चेंज कर रहे हैं। कॉन्सेप्ट समझ गए होंगे आप। कैंसर क्योर में म्यूटेशंस को यहाँ पर चेंज करने में रोल प्ले करने की कोशिश है और उससे कोशिश है कि कैंसर क्योर हो जाए। यहाँ पर टॉपिक क्लियर होता है। कुछ कुछ छोटी छोटी बातें। अ, ये जो बेस एडिटिंग टेक्निक है ये molecular structure of just one base in the genetic code उसको ऑल्टर करने की कोशिश है, जेनेटिक इंस्ट्रक्शंस को चेंज करने की कोशिश है। जेनेटिक कोड क्या होता है, चलो अब ये कोड बता देते हैं। होता क्या है कि जो ये आपका मैंने अभी यहाँ लिखा है ना, ट्रांसलेशन एमआरएनए से, अ, प्रोटीन बनते हैं, ये देखो एमआरएनए जो होता है इस पर सिंगल बहुत सारे अगेन एटीजीसी की सीक्वेंस होगी और आरएनए के अंदर तो टी होता ही नहीं तो यू होगा, तो ए यू जी, अ, यू यू ए ऐसे करके सीक्वेंस चल रही होगी, जी सी कुछ भी चल, चल सकती है। तो होता क्या है कि ये तीन तीन का जो सेट होते हैं ना, तीन तीन के सेट, ये तीन तीन के सेट जो हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इस तीन के सेट को हम बोलते हैं कोडॉन। तो this is codon number one, this is codon number two और ऐसे कंटिन्यू करेंगे codon number three and codon number four. ये जो पर्टिकुलर कोडॉन होता है ये स्पेसिफिक अमाइनो एसिड को कोड करता है बायोटेक में, और ये जो अमाइनो एसिड की सीक्वेंसेस होती है वही प्रोटीन होती है। जैसे कि फॉर एग्जांपल सर आप एग्जांपल दे दीजिए एक, ए यू जी नाम का जो कोडॉन है ये कोड करता है मिथियोनिन को, अब मिथियोनिन नाम का एक अमाइनो एसिड है और ये अमाइनो एसिड की चेन प्रोटीन बनाती है, बस सिंपल सी कहानी। तो इसे हम कह रहे हैं जेनेटिक कोड। ये कोड इंस्ट्रक्शंस देता है जीन लेवल पर कि हमें कौन सा स्पेसिफिक प्रोटीन बनाना है। स्पेसिफिक प्रोटीन के इस सीक्वेंस में अगर इस कोडॉन में गड़बड़ी हो गई तो ये प्रोटीन अमाइनो एसिड अगर ये वाला बनना था तो ये चेंज हो जाएगा और अमाइनो एसिड के चेंज होते के साथ ही प्रोटीन चेंज हो जाएगा। प्रोटीन चेंज होते के साथ ही प्रोटीन का फंक्शन चेंज हो जाएगा। फंक्शन चेंज होते ही आपके जो है बॉडी में फंक्शनिंग में, ऑर्गन्स की वर्किंग में वो दिखने लगेगा, कोई कंडीशन डेवलप कर जाएगी। सर क्या कोई ऐसी डिजीज है जिसका एग्जाम्पल आप दे सकते हो? आंसर है sickle cell anaemia. Sickle cell anaemia condition में होता क्या है कि जो हमारी particular RBC red blood corpuscles होती है, डिस्क शेप की होती हैं, लेकिन डिस्क शेप से ये चेंज कर जाती हैं into sickle shape. Sickle shape कैसा है? हाफ मून शेप जो है। और जब ये सिकल शेप की हो जाएंगी तो इनका तो काम था, इसके अंदर हीमोग्लोबिन था, हीमोग्लोबिन का काम था ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट कराना। भैया जी ये सी सिकल शेप हो चुकी है, सिकल शेप का मतलब इसके अंदर हीमोग्लोबिन इनकॉर्पोरेट नहीं कर पाएगा, ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट नहीं हो पाएगा, कम हो जाएगा और कम होने की वजह से अनीमिया जैसी कंडीशन डेवलप कर जाएगी। अब बॉडी की सेल्स को ऑक्सीजन नहीं मिलेगा तो क्या होगा, वो सब बेसिक चीज़ें आपको पता होंगी, ठीक है। तो ये जेनेटिक कंडीशन है और इसमें एक पर्टिकुलर सिक्स्थ पोजीशन पर जेनेटिक लेवल पर चेंजेस हो जाता है और वो, वो भी एक सिंगल बेस पेयर में चेंजेस होते हैं, ठीक है। तो ये सिकल सेल अनीमिया का एग्जाम्पल अगेन आप कोट कर सकते हैं और इस टॉपिक को यहाँ पर समझ सकते हैं। जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स टॉपिक को कंटिन्यू करें तो मैंने आपको कहा था मैं इसमें समझाऊंगा आपको बीटी कॉटन के बारे में। ध्यान से समझिए बीटी कॉटन का कॉन्सेप्ट, दो ये वर्ड आपको पता होगा, लेकिन जनरली स्टूडेंट्स को लगता है कि बीटी का मतलब Biotechnology है। देखिए बीटी का मतलब Biotechnology नहीं है, बीटी का मतलब है एक पर्टिकुलर बैक्टीरिया और उस बैक्टीरिया का नाम है बैसिलस थुरिनजिएंसिस। स्पेलिंग नहीं भी याद होगी चलेगा, अपना तो ऑब्जेक्टिव पेपर है, सामने चार ऑप्शन के टिक करना है। बैसिलस थुरिनजिएंसिस नाम के पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म को बीटी बोलते हैं। तो अब हम, uh, some more examples of mutation, Ronald हम इसको डिस्कस कर लेंगे। म्यूटेशन अपने आप में बहुत बड़ा टॉपिक है, लेकिन जेनेटिक जो डिजीजेज होती हैं आप कह सकते हैं कि वो म्यूटेशन लेवल पर बहुत सारी डिजीजेज हो सकती हैं। कैंसर अपने आप में एक कंडीशन है, सिकल सेल एनीमिया मैंने बता दिया, थैलेसीमिया बता दिया, हीमोफीलिया बता दिया, ऐसे बहुत सारे जेनेटिक डिजीजेज हैं, जेनेटिक प्रॉब्लम्स हैं जो हमारे, अ, पर्टिकुलर म्यूटेशंस की वजह से या जेनेटिक लेवल पर चेंजेस की वजह से, क्रोमोसोमल एब्रेशंस की वजह से होती हैं। क्रोमोसोमल एब्रेशंस के मुझ-, अ, मैं अगर बताऊं तो ट्वेंटी फर्स्ट क्रोमोसोम पर अगर चेंजेस हो जाएं तो आ, आ, आप देखिए कि ये, अ, एक डाउन सिंड्रोम होता है, और ये डाउन सिंड्रोम में होता है क्या कि ट्वेंटी फर्स्ट क्रोमोसोम पेयर में होना चाहिए था, लेकिन ये पेयर में नहीं होता, यहाँ पर एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम आ जाता है। तो अब यहाँ पे तीन क्रोमोसोम हो जाते हैं बेसिकली। तो अब इसकी वजह से मेंटल रिटार्डेशन हो जाती है, तो ये मैंने क्रोमोसोम लेवल पे बताया, डीएनए लेवल पर, म्यूटेशन लेवल पर वो वाला एग्जांपल है सिकल सेल एनीमिया। तो ये पूरी एक, अ, ब्रांच ऑफ, अ, पूरा जेनेटिक्स में आप पढ़ते हैं ना, Biotechnology में हम पढ़ाते हैं, पूरा डिटेल में पढ़ते हैं इसमें कि डीएनए में बेस लेवल पर पॉइंट म्यूटेशन कौन से हैं, नॉन पॉइंट म्यूटेशन कौन से हैं, अ, साइट डायरेक्टेड म्यूटाजेनेसिस क्या है, ये सब आप जेनेटिक्स में पढ़ते हैं। मैं अभी नहीं चाहूँगा कि आप इसकी डिटेल में जाएँ। अ, सिम-, अगर नहीं पढ़ा है तो अब टाइम भी नहीं है इन चीज़ों को करने का, ठीक है। मैं एडवाइस करूंगा स्टूडेंट, जितना बताया जा रहा है देखो इतनी बेसिक नॉलेज को रख करके ना आगे बढ़ो, क्योंकि आपके पास या तो पूरा साल हो पढ़ने के लिए तो, तो आप पढ़ सकते हैं। अगर मैं टारगेट कर रहा हूँ 2023 के प्रीलिम्स को, अगर मैं टारगेट कर रहा हूँ 2024 के प्रीलिम्स को, तो दोनों ही केस में 23 वालों के लिए तो मैं नहीं कहूँगा कि टाइम है, बिल्कुल मत पढ़ो। 24 वालों के लिए मैं कह सकता हूँ कि आप basic biology genetics class twelfth की है ना, उसको पढ़ लीजिएगा एक बार चैप्टर को, और उसमें आपको चीज़ें कुछ कुछ मिल जाएंगी, ठीक है। बीटी कॉटन, बेसिलस थुरिंजिएंसिस, ये, अ, ऑर्गेनिज्म का नाम है, बैक्टीरिया का नाम है। इसके अंदर एक जीन होती है, उस जीन का नाम होता है क्राई जीन, ठीक है। कैसे याद रहेगा? देखो रुलाने वाली जीन है, किसको रुलाना है? रुलाना है इंसेक्ट्स को, वो इंसेक्ट्स जो कॉटन के प्लांट को खराब कर रहे हैं। Example pink bollworm, pink bollworm नाम का पेस्ट है जो कॉटन के इस पर्टिकुलर, अ, प्लांट को हमारे खराब कर रहे हैं। क्राई वन ए सी वो जीन का नाम है और दूसरी जीन है क्राई टू ए बी, ये मैंने लिखी नहीं हुई है, एनसीईआरटी में मेंशन्ड है। ये दोनों जीन हम क्या करते हैं, इस पर्टिकुलर कॉटन के प्लांट में इंट्रोड्यूस कर देते हैं, इसे जेनेटिकली मॉडिफाइड कर देते हैं। अब क्या होता है, इसकी वजह से एक पर्टिकुलर, इस जीन की वजह से एक पर्टिकुलर प्रोटीन बनता है, उस प्रोटीन को हम बोलते हैं क्राई प्रोटीन। क्राई जीन से क्राई करने, रुलाने वाला प्रोटीन बनेगा। ये रुलाने वाला प्रोटीन क्या होता है कि जब ये पिंक बॉलवॉर्म इस पर्टिकुलर कॉटन के प्लांट को खाने के लिए आता है और खाता है, तो ये प्रोटीन उसकी गट में चला जाएगा और गट में जाने के बाद उसके गट में पोर्स क्रिएट कर देगा और ये इंसेक्ट मर जाएगा, बॉलवॉर्म मर जाएगा। बस सिंपल सा कॉन्सेप्ट है बीटी कॉटन का। क्योंकि हम कॉटन को खाते नहीं हैं इसलिए हम इसको कमर्शियली अपने इंडिया में इंट्रोड्यूस कर चुके हैं, प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन हमने अभी तक खाने वाली जो पर्टिकुलर जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स हैं उनको इंट्रोड्यूस हमारी कंट्री में नहीं किया है। इसके पीछे जो ऑर्गेनाइजेशन है उस ऑर्गेनाइजेशन को हम बोलते हैं G E A C, G E A C, genetic engineering appraisal committee. ये जो कमेटी होती है स्टूडेंट, ये फंक्शन करती है अंडर मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट, ठीक है ना, और फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज, ठीक है। तो ये जो पर्टिकुलर मिनिस्ट्री है इसके अंडर ये पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन काम करती है। इसके अंदर आपके 24 मेंबर्स होते हैं और हर महीने एवरी मंथ इसकी मीटिंग होती है।
जीईएसी सर क्यों पढ़ा रहे हो? क्योंकि जीईएसी पर ये क्वेश्चन आ चुका है कि ये कमेटी किस एक्ट के अंदर बनाई गई थी, किस एक्ट के तहत ये रेगुलेट होती है। तो ये मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ, कमेंट्स में जल्दी से बताएं। ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन था। जीईएसी की full form genetic engineering appraisal committee, इसका एक्ट आपसे पूछा था, तो आप जल्दी से बताएं कौन से एक्ट के तहत है। यूपीएससी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है ये। अगले एग्जाम्पल्स भी हमें पता होने चाहिए, ये एग्जाम्पल तो हमें समझ में आ गए। अगला एग्जाम्पल है students herbicide tolerant H T B T cotton, H T B T cotton. तो herbicide tolerant BT cotton actually में क्या है, इसके लिए स्पेसिफिक एडिशनल जीन है जो हर्बिसाइड्स के लिए प्रोटेक्शन देगी। तो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट, एक्ट लिखें तो उसका पूरा ईयर भी लिखें तो अच्छा लगता है, ठीक है, तो मतलब आपको क्लैरिटी है, बाकी आपका आंसर सही है, ठीक है। अ, जो एडिशनल जीन है वो है C P four E P S P S, ठीक है। हर्बिसाइड टॉलरेंट के लिए एक C P four E P S P S gene है, ये हर्बिसाइड, अ, जो पर्टिकुलर ग्लाइफोसेट होता है उससे प्रोटेक्शन देती है। महाराष्ट्र का ये इशू था, 2018-19 का ये बात है, अ, इफ आई रिमेंबर करेक्टली। ये हर्बिसाइड जो टॉलरेंस, अ, के लिए ग्लाइफोसेट जो है, हर्बिसाइड्स क्या होती हैं, हर्ब्स होती हैं, वीड्स होती हैं, ठीक है। पहले तो ये बता दूँ, हो सकता है स्टूडेंट्स को यही ना बताओ। वीड्स होते हैं अनवांटेड प्लांट्स। अगर ये अनवांटेड प्लांट्स फील्ड्स में होंगे तो फार्मर का नुकसान है, वो नहीं चाहेगा कि अनवांटेड प्लांट्स ग्रो करें, सनलाइट लें, स्पेस लें, न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब करें। इन्हें मारने के लिए वो एक हर्बिसाइड डालते हैं जिसका नाम है ग्लाइफोसेट। ग्लाइफोसेट जब वो डालने लगे तो बीटी कॉटन मरने लगी। तो कंपनी ने, अमेरिकन कंपनी ने, मोजेंटो नाम की कंपनी है, उसने क्या काम किया, उसने एक और जीन डाल दी और फार्मर्स को बोला कि अब देखो हम एक और नए तरीके की बीटी कॉटन ला रहे हैं, जितना ग्लाइफोसेट यूज़ करना है करो, कोई दिक्कत नहीं है, आपका बीटी कॉटन अब सेफ है, हर्बिसाइड टॉलरेंट है। इंडिया ने इसको अलाउ नहीं किया। इंडिया ने जब इसको अलाउ नहीं किया तो ये इलीगल मार्केट से, अ, इंडिया में ये सीड्स आते हैं और ये सीड्स फार्मर यूज़ करते हैं इलीगली। और फिर उसके बाद क्या होता है कि जब ये, अ, बहुत ज़्यादा इलीगल इसका यूज़ हो जाता है तो गवर्नमेंट सत्ते में आ जाती है, गवर्नमेंट इसमें प्रोटेक्शन करती है कि ये तो अलाउड ही नहीं है सीड, ये तो होने ही नहीं चाहिए, फिर ये क्यों आ गए, इलीगल है ये तो। तो फार्मर्स अपने प्रोटेस्ट पे आ जाते हैं स्टूडेंट्स और एक बहुत बड़ा इशू बन जाता है। इसमें जो है मोजेंटो नाम की अमेरिकन कंपनी है और, और भी कंपनीज हैं, डिटेल में नहीं जाएंगे उसके, अ, वो, अ, बहुत कुछ ऐसा करती हैं जिसकी वजह से, अ, अ, मार्केट मैनिपुलेशन टेक्निक्स हैं एक तरीके की। एक अपने आप में एक एग्जांपल और बताए थे यहाँ पर, वो टर्मिनेटर जीन भी डालती हैं यहाँ पर, टर्मिनेटर जीन नहीं सुना है तो अभी बता देता हूँ। वो क्या काम करती है, सीड के अंदर एक टर्मिनेटर जीन को इंट्रोड्यूस कर देती हैं। अगर ये पर्टिकुलर सीड फर्स्ट सीजन में फार्मर ने ग्रो करी तो बड़े अच्छे से ग्रो करेंगी और इसके फ्रूट्स बनेंगे और फ्रूट्स के बाद इसके सीड्स बनेंगे। लेकिन सेकेंड टाइम उन्हीं सीड्स को अगर यूज़ करने जाएगा फार्मर, उसको लगेगा कि चलो हम दोबारा इन सीड्स को यूज़ कर लें, तो वो सीड्स ग्रो नहीं करते क्योंकि उनके अंदर टर्मिनेटर जीन डाल दी जाती है। तो ऐसी अमेरिकन कंपनीज या ऐसी वेस्टर्न कंट्रीज जो, जो कंपनीज हैं, बड़ी-बड़ी, अ, एम एन सीज़ हैं, ये ऐसा क्यों करती हैं? इसलिए ऐसा करती है ताकि फार्मर्स बार-बार उन्हीं से सीड खरीदें। ये इशू है पूरा का पूरा, पढ़ लीजिएगा, मेन से स्पेसिफिक क्वेश्चन बन सकता है। नेक्स्ट एग्जांपल बीटी ब्रिंजल का है, एक एग्जांपल D M H eleven mustard का है जो बहुत ज़्यादा current affairs में है। बीटी ब्रिंजल किस तरीके से प्रोटेक्शन देती है, वो फ्रूट और शूट बोरर्स के रिस्पेक्ट में हमें प्रोटेक्शन देती है, ठीक है। एग्जाम्पल एक और दे देते हैं फ्लेवर सेवर वैरायटी का।
फ्लेवर सेवर वैरायटी, ये टोमेटो का है। अब मैं ये एग्जांपल इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि यूपीएससी एक ऐसा क्वेश्चन बना सकता है जिसमें कॉलम ए कॉलम बी देगा, आपको एक तरफ लिख देगा प्लांट्स के नाम, एक तरफ लिख देगा जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स कौन सी हैं, उनकी क्या खासियत है। तो खासियत में बीटी ब्रिंजल की खासियत आपको दिख गई, फ्रूट और ये शूट बोरर्स। बोरर्स कौन से होते हैं? ये पर्टिकुलर वो इंसेक्ट्स होते हैं जो फ्रूट में बोर कर जाते हैं, अंदर मिलते हैं। आपने काटा जो है अमरूद और उसके अंदर कीड़ा बैठा है तो वो बोरर है। बीटी कॉटन आपको पता लग गया है कि ये पर्टिकुलर हमें पिंक बॉल वॉर्म से बचाता है, पेस्ट से बचाता है। टोमेटो की जो वैरायटी फ्लेवर सेवर है, ये उसके पर्टिकुलर जो लॉन्गिटिविटी है, एक टमाटर तीन दिन में सड़ता है, अब वो पाँच दिन बाद सड़ेगा, या एक टमाटर का साइज़ छोटा है उसका साइज़ बड़ा करना है, तो इस चीज़ में वो हेल्प करता है। ठीक है, तो उसमें पर्टिकुलर एंजाइम होता है जिसकी वजह से वो जो टमाटर का बाहर का छिलका होता है वो पल्पी हो जाता है, तो ये पल्पी नहीं होने देता, इस तरीके के जेनेटिक मॉडिफिकेशन है। एक एग्जाम्पल और ले लो, इतना डिस्कशन किया तो छोड़ के क्यों जाना, गोल्डन राइस का। गोल्डन राइस का एग्जाम्पल है विटामिन ए। ऐसा राइस जिसमें विटामिन ए इंट्रोड्यूस हो जाएगा तो जब कोई आदमी उस राइस को खाएगा तो उसके साथ साथ उसकी बॉडी में विटामिन ए भी उसकी कमी है वो पूरी हो जाएगी। डन, ये भी जेनेटिकली मॉडिफाइड है। अगला टॉपिक डिस्कस करेंगे जो करंट अफेयर का है, वो है D M H eleven mustard का। इसकी फुल फॉर्म पहले तो समझिए, इसकी फुल फॉर्म है Dhara mustard hybrid eleven D M H eleven. Done. ये जी ई ए सी ने रिसेंटली करंट अफेयर ये है कि रिकमेंड करा है कि एनवायरमेंटल रिलीज हम करें ट्रांसजेनिक हाइब्रिड मस्टर्ड का और इसके ट्रायल्स में हम आ जाएं, क्योंकि फ्यूचर में गवर्नमेंट अब कोशिश कर रही है कि इसका, पहली बात तो ये आज के बनाए हुए नहीं है, बहुत टाइम हो गया इसको, पहले भी बहुत न्यूज़ आई थी दस साल पहले भी कि ये अब कमर्शलाइज हो जाएंगे, लेकिन फिर जी ई ए सी ने अप्रूवल नहीं दिए थे। लेकिन जी ई ए सी इसका अप्रूवल देना चाहती है, क्यों? क्योंकि हमारी जो ऑयल की है ना, पर्टिकुलर एडिबल ऑयल जो है, इसका इंपोर्ट बहुत ज़्यादा है और इसके इंपोर्ट को मिनिमाइज करने के लिए हम D M H eleven mustard को प्रोड्यूस कर रहे हैं। कमर्शियल यूज़ इसका जो होगा वो आई सी ए आर के अंदर होगा, Indian Council of Agriculture Research. ये एक फैक्चुअल क्वेश्चन हो गया जो प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है। और इसमें जो सब्जेक्ट टू एक्ट है वो एक्ट सीड एक्ट है, ठीक है, सीड एक्ट के तहत ये मॉनिटर किया जाएगा। डेवलप किसने किया? इसको डेवलप करा है दिल्ली यूनिवर्सिटी के centre for genetic manipulations of crop plants. तो ये दिल्ली यूनिवर्सिटी का सेंटर है, याद रखिएगा। अब इसमें कुछ भी एक्स वाई जेड नाम लेके पूछ ले तो वो फिर स्टेटमेंट गलत होगा। ये करंट अफेयर है इसलिए थोड़ा और आराम से पढ़ा रहा हूँ मैं इसको। प्रोसेस क्या है? प्रोसेस है इसमें दो तरीके के, पर्टिकुलरली तीन तरीके के जीन हैं। इसमें दो इंपॉर्टेंट जीन है जिसका नाम है, पहला, पहले का नाम है बार्नेज और दूसरा जीन का नाम है बार्स्टर।
और तीसरा एक बार जीन भी है, पर एटलीस्ट आप ये दो जीन समझिए, ये इंपॉर्टेंट हैं। ये जीन हमें कहाँ से मिलती हैं? ये हमें मिलती हैं सॉइल में बैक्टीरिया से, और उस बैक्टीरिया का नाम है बैसिलस अमाइलोलिक्विफेसेंस। अब ये थ्यूरिनजिएंसिस नहीं है, ये बैसिलस ही है। बैसिलस जो बैक्टीरिया होते हैं, ये पर्टिकुलरली जीनस है इस बैक्टीरिया का। जो बैसिलस बैक्टीरिया होते हैं वो रॉड शेप्ड होते हैं। जनरली जो है बैसिलस शेप होती है, बैक्टीरिया अलग-अलग शेप से जाने जाते हैं, तो जो रॉड शेप्ड बैक्टीरिया होते हैं वो बैसिलस कैटेगरी में रखे जाते हैं, ठीक है। इसमें हमने क्या काम किया है, ये दो जीन इंट्रोड्यूस करी हैं इस पर्टिकुलर, अ, अ, पर्टिकुलर बैक्टीरिया से, और दो लाइंस, मस्टर्ड की दो लाइंस हैं, दो वैरायटी हैं जिनको हमने कंबाइन करके हाइब्रिड बनाया है। पहली लाइन है इंडियन मस्टर्ड की वैरायटी वरुण, जो बार्नेज लाइन है, इसमें बार्नेज नाम की जीन है, और दूसरा है ईस्ट यूरोपियन अर्ली हीरा टू, ये म्यूटेंट है और ये बार्स्टर नाम की जीन इसके अंदर है, ठीक है। इन दोनों पर्टिकुलर मस्टर्ड को अब जब हम क्रॉस करेंगे, क्रॉस करेंगे मतलब क्रॉस पॉलिनेशन, क्रॉस पॉलिनेशन और एक होता है सेल्फ पॉलिनेशन। सेल्फ पॉलिनेशन में क्या होता है कि जो particular male and female reproductive part, female reproductive parts होंगे एक फ्लावर के, वो आपस में ही उनका फ्यूजन हो जाएगा गैमेट्स का। क्रॉस पॉलिनेशन में अगर हमें हाइब्रिड बनाना है तो हम कोशिश करते हैं कि क्रॉस पॉलिनेशन होना चाहिए, अलग-अलग वैरायटीज आपस में मिलकर के क्रॉस करें और क्रॉस करने के बाद जो हमें डिजायर्ड कैरेक्टरिस्टिक दोनों की चाहिए वो हमें मिले, ठीक है, बेसिक मेथड है। अब बार्नेज नाम की जो जीन होती है वो कोड करती है प्रोटीन को जो पॉलन ग्रेन्स को मारता है, उनके प्रोडक्शन को इम्पेयर करता है, और मेल जो रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है वो स्टेराइल हो जाता है। सर ऐसा करने की ज़रूरत क्यों है? इसकी ज़रूरत इसलिए है ताकि क्रॉस पॉलिनेशन होना। अगर एक पर्टिकुलर, अ, फ्लावर है जिसमें मेल और फीमेल दोनों ही रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स उस फ्लावर में हैं, तो कम से कम वहाँ पर मेल्स को हम अगर मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट को स्टेराइल कर देंगे तभी तो क्रॉस पॉलिनेशन पॉसिबल हो पाएगा, नहीं तो एक्सपेरिमेंट करते हुए या कमर्शियली रिलीज करते हुए सेल्फ पॉलिनेशन हो जाएगा। उसको प्रिवेंट करने के लिए बार्नेज एंजाइम है, अ, बार्नेज, अ, नाम का जो है जीन है, और बार्स्टर नाम का जो जीन है वो ब्लॉक करता है एक्शन ऑफ बार्नेज जीन। अगर उसको ब्लॉक करना है तो उसके लिए ये पर्टिकुलर नाम का जीन होता है। जो तीसरा जीन है बार जीन, उसका काम है genetic purity of the hybrid seeds. इसका मतलब herbicide tolerance, basically herbicide, uh, tolerance पर ये, uh, बेसिकली जीन वर्क करता है, मेंटेन करता है हर्बिसाइड टॉलरेंस को। ये तीन जीन, इनके फंक्शन थोड़ा याद कर लीजिएगा, एक बार देख लीजिएगा, क्वेश्चन एग्जाम में आएगा, आप कर लोगे। डन। डी एम एच इलेवन को जब एक्सपेरिमेंट प्रूफ करा गया तो अट्ठाईस परसेंट इसकी यील्ड बढ़ी हुई देखी गई। इसका मतलब फ्यूचर में मस्टर्ड का अगर हमें कंटिन्यू करना है ग्रोथ, अ, एक्सपोनेंशियल रेट पर हमारे कंट्री में ग्रो कराना है और बहुत ज़्यादा एडिबल ऑयल इसकी रिक्वायरमेंट को फुलफिल करना है, तो D M H eleven mustard को हमें फोकस करना चाहिए। क्योंकि जी ई ए सी पर क्वेश्चन पूछा जा चुका है पास्ट में, तो कुछ और क्रॉप रेगुलेशन के रिस्पेक्ट में बॉडीज़ हैं जो मैं आपको बता देता हूँ। I hope D M H mustard आपको क्लियर हो गया होगा, इससे ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है। रिकॉम्बिनेंट डीएनए एडवाइजरी कमेटी होती है एक, ऐसे ही एक इंस्टीट्यूशनल बायोसेफ्टी कमेटी होती है। वर्ड समझिए, biosafety, ensuring the adherence to the prescribed safety guidelines. Advisory committee recombinant DNA की ये नेशनल एंड इंटरनेशनल लेवल पर है, डेवलपमेंट्स को देखती है। डीबीटी इसके पीछे फंक्शनिंग है। रिव्यू कमेटी होती है एक जेनेटिक मैनिपुलेशंस को लेकर के, आरसीजीएम बोलते हैं इसको। रिव्यू करेगी जो भी प्रोजेक्ट्स हो रहे हैं और उसके पीछे एनवायरमेंटल रिस्क कौन से हैं। सर इससे क्या एनवायरमेंटल रिस्क है अगर ये पूछा जाए आपसे, तो वैसे मेन सा क्वेश्चन बनेगा, लेकिन एनवायरमेंटल रिस्क ये है क्योंकि एक वर्ड होता है जिसे हम कहते हैं जीन फ्लो। अगर मान लीजिए कोई पर्टिकुलर जीन है और वो पर्टिकुलर जीन आपने जो है मान लीजिए क्राई प्रोटीन की जीन है, है ना, क्राई वन ए सी, ये जीन जाकर के अगर रिलीज हो जाती है, फ्लो कर जाती है, तो जब तक आपके कॉटन के प्लांट में है तब तक आपको फ़ायदा दे रही है क्योंकि पिंक बॉल वॉर्म को आपको मारना है। लेकिन अगर ये जीन का फ्लो हो जाता है और अदर वेराइटीज़ के अंदर, अदर क्रॉप्स के अंदर अगर ये फ्लो कर जाती है, और क्योंकि आपको पता है कि नेचुरली भी प्रोसेस में बहुत ज़्यादा इंटरेक्शन है एनवायरनमेंट का अलग-अलग जगह पर अलग-अलग तरीके से, अगर इस जीन का फ्लो होता है तो pink bollworm at the end हो सकता है किसी एरिया से टोटली एलिमिनेट ही हो जाए। और सिर्फ और सिर्फ पिंक बॉल वॉर्म ही क्यों, और भी तरीके के इंसेक्ट्स हैं जिनको भी इम्पैक्ट हो सकता है इसकी वजह से और उनका भी नुकसान हो जाए। ठीक है, ये जीन फ्लो की वजह से एनवायरनमेंट पे पॉल्यूशन होगा, फूड चेन में डिफेक्ट आएगा और फूड चेन में अगर डिफेक्ट आएगा तो अल्टीमेटली पूरा एनवायरनमेंट में इसका इंपैक्ट आता है, इसीलिए हाई रिस्क हम बोल रहे हैं। State biotechnology coordination committee S B C C act as a state level nodal agency, simple है। डिस्ट्रिक्ट लेवल कमेटी, ये आपका जो है डिस्ट्रिक्ट लेवल पर है, इसको देख लीजिएगा एक बार, मैं पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा, आपको मिल जाएगी। अब एक न्यूज़ है रिसेंटली जो हरियाणा गवर्नमेंट ने किया है, हर हरियाणा गवर्नमेंट ने एनओसी दे दिया है कि फील्ड ट्रायल्स कंडक्ट करा जाए B G two R R F herbicide tolerant insect resistant variety of B T cotton. अब इसमें क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि भाई इसका फुल फॉर्म क्या है, ये B G two R R F की फुल फॉर्म क्या है। देखिए इसके फुल फॉर्म है पर्टिकुलर बॉल गार्ड, ठीक है, टू इसमें round up, round up ready flex, ठीक है। पहली बात तो इसकी फुल फॉर्म याद रखना। दूसरी बात यह है कि इसका काम क्या है, ये स्टेटमेंट पूछा जा सकता है किससे रिलेटेड है ये, तो ये रिलेटेड है आपका जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप से, उसमें भी बीटी कॉटन से। फुल फॉर्म आपको दे दी है और हर्बिसाइड टॉलरेंट और इंसेक्ट रेजिस्टेंट इसकी क्वालिटी है। डन। अपने आप में ये बोलेगा B G two R R F recently seen in news related to what, आपको बोलेगा ये कोई एस्टेरॉयड है या भाई ये कुछ और कुछ भी ऑप्शन देगा, आपको पता है इसका आंसर क्या है।
इंडिया ने आज तक क्या किया? अच्छा, इसके ट्रायल अभी हरियाणा ने शुरू किए हैं, ये न्यूज़ है। अभी तक इंडिया ने क्या किया है, कमर्शियल यूज़ किया है बी जी वन और B G two G M B T cotton को लेकर के। सर यहाँ पे बार बार आप बी जी वन और टू बोल रहे हो, तो इसका मतलब क्या है? ये देखिए, इसमें वन और टू का मतलब ये है कि जो जीन इंसर्टेड है क्रॉप के अंदर वो एक जीन है या दो जीन है। तो ये बी जी वन जब हम बोल रहे हैं तो बॉलगार्ड वन सिंगल जीन है, जब बी जी टू बोल रहे हैं तो ये दो जीन है, ठीक है। जब हम इसमें आर आर एफ लगा रहे हैं तो ये अलग तरीके की technology round up ready flex उससे रिलेटेड है। डिटेल में अगेन हम नहीं जाएंगे, काफ़ी है इतना, बहुत ज़्यादा डिटेल में जाने का मतलब है कि फिर समय आपके पास होना चाहिए। ये आपको करता क्या है, ये प्रोटेक्शन देता है अगेंस्ट द पेस्ट अटैक, और पर्टिकुलर जो अटैक हो रहा है, कौन सा पर्टिकुलर इंसेक्ट है, वो है बॉलवर्म, ठीक है। पिंक बॉलवर्म बीटी कॉटन का मैंने ऑलरेडी पीछे दे दिया, ये स्पेसिफिक बॉलवर्म, अलग-अलग तरीके के बॉलवर्म्स हैं, उनकी स्पीसीज है, उसमें अमेरिकन बॉलवर्म जो है उससे ये प्रोटेक्शन दे रहा है। ये न्यूज़ में था, मैंने आपको बता दिया। अब चलेंगे अगले टॉपिक पर। ये टॉपिक यहाँ पर हमने खत्म कर दिया पीछे जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स का। अगला पूरा new topic that is genome sequencing. ये न्यूज़ में है, क्यों है न्यूज़ में, चलो डिस्कस करते हैं। जीनोम सर आपको बता चुके हैं जीनोम होता क्या है। कंप्लीट सेट ऑफ डीएनए जो एक ऑर्गेनिज्म का होता है उसे हम जीनोम कहते हैं। हम कह रहे हैं उसकी सीक्वेंसिंग की बात। सीक्वेंसिंग का मतलब है अगर हम डीएनए के सीक्वेंस को देखें तो वही एटीजीसी की सीक्वेंस अगर हम पता कर लें पूरी की पूरी तो वो सीक्वेंसिंग है। क्या ह्यूमंस की पूरे डीएनए की सीक्वेंस हम निकाल चुके हैं? Answer is yes. कौन सा प्रोजेक्ट था वो? वो प्रोजेक्ट था ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट, ठीक है। अब ये जीनोम सीक्वेंसिंग में न्यूज़ क्या आई है? न्यूज़ ये आई है कि रिसेंटली इंटरनेशनल टीम ने, रिसर्चर्स ने पहली बार कंप्लीट ह्यूमन जीनोम की सीक्वेंस कर ली है। तो सर ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट तो बहुत पुराना है, 2003 में तो ये प्रोजेक्ट भी खत्म हो गया था। अब हम क्यों कह रहे हैं कि कंप्लीट ह्यूमन जीनोम हुआ है? आंसर ये है कि जब ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट चला था उसमें माना गया था कि कम से कम नहीं तो 8% ऐसा जीनोम था जिसको हम कंप्लीटली रीड नहीं कर पाए थे। क्लियर? उस पर्टिकुलर 8% को भी अब कंप्लीटली हमने पढ़ लिया है, इसलिए ये टॉपिक न्यूज़ में है। ह्यूमन, ह्यूमन के अंदर एक सेल, सेल के अंदर क्रोमोसोम अगर वो डिवाइडिंग फेज में है तो, और डीएनए और डीएनए के अंदर gene, specific fragment of DNA which is functional, और इस जीन का भी एटीजीसी की सीक्वेंस अगर हमें मिल जाती है तो वो आपका हो जाएगा सीक्वेंस। ये सीक्वेंस ज़रूरी नहीं है कि हम किसी जीन की ही निकालें, हम पूरे डीएनए की भी सीक्वेंस निकालें तो भी हम क्या बोलेंगे, जीनोम सीक्वेंसिंग। तो जीनोम मतलब कंप्लीट सेट ऑफ डीएनए की सीक्वेंस हम निकाल रहे हैं, इवन if वो प्रोटीन बना रहा है या नहीं बना रहा। अब इसके पीछे क्वेश्चन क्या बन सकते हैं? सबसे पहले तो human genome project again important हो गया एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इंटरनेशनल रिसर्च प्रोजेक्ट था ये। ये डीएनए की सीक्वेंस को पूरे एंटायर ह्यूमन जीनोम को आइडेंटिफाई करने के लिए था। साइंटिस्ट ने पहले ऐसे माना कि कम से कम नहीं तो पचास हज़ार से लेकर के एक लाख तक तो जीन होंगी ही होंगी ह्यूमन बॉडी के अंदर। और लास्ट में जब कंक्लूजन निकला तो ऑलमोस्ट 21,000 प्लस जीन्स ही आइडेंटिफाई हुई हैं, ऑलमोस्ट 20,000 प्लस।
तो स्टूडेंट्स इससे ये पता लगता है कि साइंटिस्ट लोग बड़े शौक में थे कि भाई इतनी जीन्स हमने सोची थी पर अल्टीमेटली तो नंबर बहुत कम निकल के आता है, इसका मतलब मैक्सिमम डीएनए हमारा क्या है, जंक डीएनए। डन। ये जो प्रोजेक्ट था 1990 में शुरू हुआ था, 1990 में, तुम में से बहुत लोग शायद पैदा भी नहीं हुए थे तब। 2003 में ये पर्टिकुलर जो प्रोजेक्ट है वो कंप्लीट हो गया। 15 साल के लिए सोचा गया था ये प्रोजेक्ट चलेगा, लेकिन 13 साल में ही खत्म हो गया था। एक क्वेश्चन आता है कि इसमें कौन-कौन पार्टिसिपेंट थे। बहुत सारी जो, अ, डेवलप्ड कंट्रीज हैं वो पार्टिसिपेंट थी, particularly National Institute of Health USA, Department of Energy USA, उन्होंने कंडक्ट किया था। यूके की भी, अ, उसमें जो है ऑर्गेनाइजेशंस इन्वॉल्व थी, लेबोरेटरीज इन्वॉल्व थी। अगर क्वेश्चन पूछ लिया कि इंडिया इन्वॉल्व था कि नहीं था, आंसर is no, India इसमें इन्वॉल्व नहीं था। ठीक है, इंडिया इस ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट में इन्वॉल्व नहीं था। इंडिया क्योंकि इन्वॉल्व नहीं था इसलिए इंडिया ने अपना प्रोग्राम शुरू किया है इंडीजेन प्रोग्राम, और ये इंडीजेन प्रोग्राम में इंडिया में कोशिश हो रही है कि जीनोम सीक्वेंसिंग हो कम से कम 1000 इंडियन इंडिविजुअल्स की, क्योंकि होल ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट में जो सीक्वेंसिंग हुई वो इंटरनेशनल लेवल पर सीक्वेंसिंग हुई, ठीक है, डीएनए की। लेकिन हमारा इंडिया तो खुद ही इतना डाइवर्स कंट्री है, हमारे इंडिया में ही इतनी डाइवर्सिटी है, इतनी ज़्यादा फीचर्स में चेंजेस हैं, अ, एनवायरनमेंट में, अ, अ, क्लाइमेट में चेंजेस हैं, तो ज़रूरत है कि इंडियंस का भी, जिनका पार्टिसिपेशन इतना नहीं था, अ, ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट में, उनका अपने आप में जीनोम सीक्वेंसिंग हो। और ये C S I R, Council of Scientific, uh, and Industrial Research की लेबोरेटरीज इसमें पार्टिसिपेट कर रही हैं और बहुत सारे इंडियन इंस्टीट्यूट्स इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। एक तो ये पॉइंट। दूसरा पॉइंट, जीनोम इंडिया प्रोजेक्ट, इसमें भी हम क्या कर रहे हैं, जीनोम इंडिया प्रोजेक्ट में त-, कम से कम नहीं तो 10,000 जेनेटिक सैंपल्स कलेक्ट कर रहे हैं secret, uh, citizens across the India, और बिल्ड कर रहे हैं रेफरेंस जीनोम, और डिपार्टमेंट ऑफ Biotechnology इसमें फोकस करेगा। ठीक है, तो ये ओवरलैपिंग है थोड़ा बहुत, आप इसको एक बार देख लीजिए। नेक्स्ट इसी से रिलेटेड एक टॉपिक है जिसको हम करते हैं, अ, discuss, that is genome surveillance. इसका मतलब क्या है, ये टर्म आपसे पूछा सकता है, इसको डिफाइन करने के लिए पूछा जा सकता है या इसकी एप्लीकेशन पूछी जा सकती है। तो जीनोम सर्विलेंस बेसिकली क्या है, कॉन्स्टेंटली अगर हम मॉनिटर करने पे आ जाएं, किसको, पैथोजेंस को। हम पैथोजेंस को मॉनिटर क्यों कर रहे हैं या उन्हें एनालाइज क्यों कर रहे हैं, ताकि हम उनके बीच के जो सिमिलैरिटीज़ हैं और जो भी डिफरेंसेस हैं उनको समझ सकें। पैथोजेंस को भी मॉनिटर करने की ज़रूरत पड़ रही है, उनके डीएनए, उनके आरएनए को भी मॉनिटर करने की ज़रूरत पड़ रही है। क्यों? क्योंकि नए नए variety of viruses and bacterias they are coming up, और इसकी वजह से बहुत ज़्यादा डिजीजेज हो रही हैं। तो ज़रूरत है कि हम इस तरीके का सर्वेलेंस रखें, हम देखें, हम रिसर्च रखें, हम जेनेटिक लेवल पर ध्यान रखें कि क्या म्यूटेशंस हो रही हैं और कैसे ये पर्टिकुलर वायरसेस या माइक्रो ऑर्गेनिजम्स पैथोजेनिक हो रहे हैं, पैथोजेनिक डिजीज कॉजिंग। डन।
फ़ायदा क्या होगा? फ़ायदा ये होगा कि हम पहली बात तो डिजीजेस को मॉनिटर कर पाएंगे, monitor different types of diseases. सुन लो बस एक बार, ऑप्शंस को कैसे भी आएंगे, अपनी इस नॉलेज को यूज़ करना क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। दूसरा, इसमें पैथोजेंस को कंट्रोल करना होगा, उससे फ़ायदा मिलेगा क्योंकि हम रिसर्च एंड डेवलपमेंट कर चुके हैं, स्पेसिफिक स्टडी कर चुके हैं पर्टिकुलर पैथोजेंस के रिस्पेक्ट में जो वायरुलेंट हो सकते हैं। फ्यूचर में अगर हमें कोई वैक्सीन डेवलप करनी होगी तो वो भी हम एडवांस में कर पाएंगे, उसमें टाइम ही लगेगा। और बहुत सारी डिजीज़ेज़ हैं जो बढ़ रही हैं, उन्हें हम एलिमिनेट भी, एलिमिनेट भी कर पाएंगे। ठीक है, सिंपल सी बात है। इसमें क्या कुछ इंस्टीट्यूशंस हैं जो इस तरीके की सर्वेलेंस में इंडिया में रोल प्ले कर रहे हैं? दो ये ग्लोबली हो रहा है, लेकिन इंडिया में क्या कोई इंस्टीट्यूट है? इसमें जो पहला आंसर है वो है इंडिया का सार्स कोविड टू जीनोमिक कंसोर्टियम। ठीक है, इसको हम I N, S A G O, C O G नाम से जानते हैं। ठीक है, अ, दूसरा है ये पर्टिकुलर जो ट्यूबरक्लोसिस के रिस्पेक्ट में, ट्यूबरकुलोसिस जीनोमिक सर्विलेंस कंसोर्टियम। ठीक है, और एक है आपका regional genomic sequencing laboratories. Done. अ, एक बात मैं आपको बता देता हूँ इस पर्टिकुलर, अ, कंसोर्टियम के बारे में। अ, ये जो है ये ministry of, uh, health and family welfare plus, अ, ये डिपार्टमेंट ऑफ Biotechnology और बहुत सारी C S I R labs और I C M R Indian council of medical research plus बहुत सारी कम से कम 50 लेबोरेटरीज मिलकर के इस तरीके की लेबोरेटरी में ये, अ, एनालिसिस एंड सर्विलेंस कर रहे हैं। ठीक है, टॉपिक डन, खत्म। एक इसमें एस्पेक्ट और है, और आता है डब्ल्यू एच ओ का साइंस काउंसिल। इसने इशू किया है अपनी पहली report on accelerating access to genomics for global health. Genomics मतलब हो गया study of the genes, the complete set of study of the genes is the term called as genomics. जब हम वर्ड यूज करते हैं प्रोटियोमिक्स, मतलब हम कंप्लीट सेट ऑफ प्रोटीन्स की जब स्टडी की बात करते हैं तो वो प्रोटियोमिक्स होता है। ठीक है, इसमें यह बोला जा रहा है कि ये देखिए अब हम सबको सर्विलेंस करना, इन चीज़ों पर एक्सेस रखना ये सही नहीं है, एथिकली और साइंटिफिकली ये जस्टिफाइबल नहीं है, इट इज़ नॉट राइट। और कंट्रीज़ को इससे बहुत सी कंट्रीज़ हैं जिसको गेन हो रहा है, लेकिन बहुत सी पुअर कंट्रीज़ हैं, लेस डेवलप कंट्रीज़ हैं जिसमें उनको लॉस हो रहा है। तो इसमें हमें ध्यान रखना चाहिए कि जो रिच कंट्रीज़ हैं वो पहले कर लेती हैं इस तरीके की रिसर्च, फिर उससे फ़ायदा उठाती हैं, और जो पुअर कंट्रीज़ हैं क्योंकि वो नहीं कर पाती उन्हें भी हमें अपॉर्चुनिटी देनी है। इस तरीके की बात ही है। ये क्वेश्चन इस पे आए तो बस ये याद रखना कि डब्ल्यू एच ओ का है and providing the guidance on the science and research strategy of the organisation. Done. अब चलो अगला टॉपिक पे डिस्कशन चलते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है क्लोनिंग।
चाइना ने रिसेंटली सक्सेसफुली क्लोन किया वाइल्ड आर्कटिक वुल्फ को, ठीक है, first time in the world. अब क्योंकि क्लोनिंग करी है चाइना ने तो ये टॉपिक तो अपनी बात अलग है, लेकिन क्लोनिंग अपने आप में एक ऐसा टॉपिक है जिसपे एक इंडिविजुअल क्वेश्चन आ सकता है और उसके पीछे की थ्योरी पर आ सकता है। तो क्लोनिंग क्या होता है? क्लोनिंग ऐसा प्रोसेस है जिसमें जेनेटिकली आइडेंटिकल कॉपीज बनाने की हम कोशिश कर रहे हैं। क्लोन का मतलब क्या है? एग्जैक्ट कॉपी। वो एग्जैक्ट कॉपी किसी जीन की, एग्जैक्ट कॉपी किसी सेल की, किसी टिश्यू की या इवन एंटायर ऑर्गेनिज्म की कॉपी बनाना, ये क्या है? क्लोनिंग होता है। हमारी सेल्स जो होती हैं, टिश्यू होते हैं, अपने आप में कॉपी बनाते हैं, तो नेचुरली भी क्लोनिंग हो ही रही है। आर्टिफिशियल मीन से भी क्लोनिंग करी जा सकती है। इसमें अगर एग्जाम्पल डिस्कस नहीं किया डॉली का, शीप का, तो कोई टॉपिक अधूरा रह जाएगा। तो आयन विलमट उन्होंने किया था ये डॉली शीप, सबसे पहली फर्स्ट क्लोन्ड, अ, मैमल एक तरीके से आप कह सकते हैं, शीप है ये, ठीक है। टेक्निक समझा देता हूँ जल्दी से ताकि कोई स्टेटमेंट अगर बने तो आप उसको टॉपिक को समझ पाएँ। सबसे पहली बात तो हमें क्लोन बनाना है। क्लोन बनाना है इसका मतलब डीएनए जो होना चाहिए वो एग्जैक्टली डीएनए सीधा सीधा यूज़ करना है किसी, अ, एनिमल का, ऑर्गेनिज्म का। जनरली जो प्रो-, रिप्रोडक्शन होता है उसमें मेल और फीमेल गैमेट्स का फ्यूजन होता है। फ्यूजन होने की वजह से क्या होता है, हम अपने पेरेंट जैसे दिखते हैं, एग्जैक्ट कॉपी नहीं होते। इसका मतलब ये हुआ कि जो डोनर है उस डोनर का हमें डीएनए चाहिए और वो भी कंप्लीट सेट ऑफ डीएनए चाहिए। तो जो डोनर शीप है उसकी मेमोरी सेल को लेते हैं हम, उस मेमोरी सेल को हम निकाल करके अलग से लेबोरेटरी में उसे ग्रो कराते हैं। उस लेबोरेटरी में उसे ग्रो कराने के बाद दूसरी तरफ हम एक एग सेल लेते हैं जो किसी दूसरी शीप की होती है, उसे हम स्कॉटिश, अ, ब्लैक फेस बोलते हैं, ताकि उसका फेस ब्लैक, अगर इसकी जीन अगर आएंगी तो उसका फेस बच्चे का ब्लैक दिखना चाहिए ना, लेकिन वो ब्लैक नहीं दिख रहा, वो वाइट दिख रहा है क्योंकि हमने इस तरीके की शीप ली है जो फिन डॉर्सेट है। तो आयन विलमेट ने यही किया था। एग डोनर से हम क्या काम करेंगे, उसका जो न्यूक्लियस है उसे निकाल लेंगे बाहर। तो इसलिए जो वर्ड यूज़ होता है उसे हम कहते हैं ई न्यूक्लिएशन। इसमें जो न्यूक्लियस है इस सेल का बाहर निकाल लेंगे। अब ये जो बिना न्यूक्लियस की सेल है, बाकी तो ऑर्गेनल्स होंगे ही इस सेल के अंदर, और ये जो पर्टिकुलर दूसरी सेल है जो मेमोरी सेल है, इन्हें फ्यूज़ करा देंगे। इसका मतलब जो अब इसका जो डीएनए है वो पूरा का पूरा डीएनए इसके अंदर चला गया और ये हमारी रिकॉम्बिनेंट, अ, एक तरीके से सेल, जो सेल है, अ, वो रिकम्बाइन होके बनी है। डीएनए जबकि एक, अ, न्यूक्लियर डोनर का है, सीधे सीधे पूरा का पूरा डीएनए। कुछ नहीं करेंगे, इसे हम मल्टीप्लाई कराएंगे लेबोरेटरी में। इन सेल्स के मल्टीप्लिकेशन से जो मास ऑफ सेल बनता है उसे हम ब्लास्टोसिस्ट कहते हैं। ये फेजेस होते हैं डेवलपमेंट ऑफ अ, अ, बेसिकली जब बेबी बॉर्न होता है, अ, नॉर्मल प्रोसेस से, तो उसमें जो एक सेल होती है जाइगोट, उससे फिर ब्लास्टोसिस्ट बनते हैं, गैस्ट्रो, अ, अ, गैस्ट्रुला स्टेज होती है, अ, मोरुला, ब्लास्टुला, गैस्ट्रुला, ये जो स्टेजेस हैं डेवलपमेंटल बायोलॉजी की। सिंपल ब्लास्टोसिस्ट एक मास ऑफ सेल बनेगा। इस मास ऑफ सेल को लेकर के हम किसी सरोगेट थर्ड शीप में डाल देंगे। तो पहली शीप जिससे मेमोरी ग्लैंड, मेमोरी सेल्स ली, जिसका डीएनए है, दूसरी शीप जिससे एग सेल लिया, और तीसरी शीप जिसे हम सरोगेट कह रहे हैं, इसके अंदर पूरा बेबी का ग्रोथ होगा, डेवलपमेंट होगा प्रॉपर जितना समय लगता है, और उससे जो बेबी बॉर्न हुआ उसे हमने बोला डॉली, क्योंकि वो बिल्कुल क्लियरली दिखने में कैसी थी, अपने मदर की तरह, और वो मदर कौन थी, वो न्यूक्लियर डोनर थी, ठीक है, फिन डॉर्सेट। डन। तो ये पूरा कॉन्सेप्ट है, ये क्लोनिंग का कॉन्सेप्ट है जो एनिमल क्लोनिंग का है। डन, मैंने समझा दिया। अब एक बात आती है, एक स्टेटमेंट आपसे पूछा जा सकता है कि जब भी क्लोनिंग होगी तो क्या उस केस में एग्जैक्टली ऑलवेज आइडेंटिकल दिखेगा एनिमल जो बॉर्न हो रहा है? इसका आंसर है students no, not always. Environmental factors भी प्ले करते हैं जिसकी वजह से बहुत से फिजिकल फीचर्स बदल सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए इस स्टेटमेंट का ध्यान रखना, क्लोनिंग में हमेशा एग्जैक्ट कॉपी ही बनेगी ऐसा नहीं है, एनवायरनमेंट चेंज होगा तो फिर फिजिकल चेंजेस हो सकते हैं। ह्यूमंस के केस में आइडेंटिकल ट्विंस का कॉन्सेप्ट भी मैंने जल्दी से यहाँ पे समझा दिया थोड़ा सा। मोनोजाइगोटिक ट्विंस जो होते हैं वो नेचुरल क्लोनिंग है। इसमें क्या होता है, अगर मान लीजिए एक स्पर्म है और एक एग सेल है, वो फ्यूज करते हैं और वन जाइगोट सेल बनती है। अब ये जो वन जाइगोट सेल है ये कायदे में एक से दो, दो से चार होनी चाहिए, लेकिन ये पहले ही डिवाइड होकर के दो सेल में कन्वर्ट हो गई और ये अब एक जाइगोट बन गया, ये दूसरा जाइगोट बन गया, और ये दोनों की दोनों सेल अपने आप में पूरा पूरा बेबी बॉन्ड कर दें, तो क्या होगा कि प्लेसेंटा तो कॉमन ही होगा, सेपरेट एमनियोटिक सैक्स हो जाएंगे और ये दोनों की दोनों जो सेल थी वो एक ही सिंगल एग सेल और सिंगल स्पर्म सेल से ही फर्टिलाइज होकर के बाद में डिवाइड होकर दो बेबी बन गई। इसलिए हम इसे कह रहे हैं आइडेंटिकल ट्विंस। दूसरा एग्जांपल है नॉन आइडेंटिकल ट्विंस का। नॉन आइडेंटिकल ट्विंस में क्या होता है कि दो स्पर्म्स दो एग सेल के साथ फ्यूज करते हैं, दोनों बेबी सेपरेटली, बिल्कुल सेपरेट प्लेसेंटा होता है और फिर वो बॉर्न होते हैं, वो दिखने में बिल्कुल अलग होते हैं। तो ये है नॉन आइडेंटिकल ट्विंस का कॉन्सेप्ट और ये है आइडेंटिकल ट्विंस का कॉन्सेप्ट, ठीक है। Three different types of artificial cloning, तीन टाइप्स हैं। एक तो जीन या डीएनए लेवल पर क्लोनिंग है। uh, अब अगर आपसे पूछा जाए कि आउटसाइड दी बॉडी क्या हम डीएनए की क्लोनिंग कर सकते हैं, तो क्या आंसर येस है या नो है? ठीक है, इसको जरा जल्दी से सोच के बताओ। Outside the body of the organism क्या हम डीएनए की क्लोनिंग कर सकते हैं, नहीं कर सकते? ठीक है, पहले तो ये सोच के बताओ। दूसरा होता है रिप्रोडक्टिव क्लोनिंग और तीसरा होता है थेराप्यूटिक क्लोनिंग। मैं इसका एग्जाम्पल कर देता हूँ, जल्दी से बता देता हूँ। जो पर्टिकुलर एग्जाम्पल मैंने ये दिया, ये वाला एग्जाम्पल जो है ना, ये रिप्रोडक्टिव क्लोनिंग का है और ये सोमैटिक सेल से क्लोनिंग हुई है।
सोमैटिक सेल कौन सी सेल होती हैं? जो जर्म सेल्स नहीं है, जेनेटिक सेल्स नहीं है, मतलब जो सेक्स सेल्स होती हैं, स्पर्म सेल या एग सेल, उन्हें हम जेनेटिक सेल्स बोलते हैं, ठीक है। और सोमैटिक सेल्स वो होती हैं जो आपके हाथ पैर की सेल्स हैं, हेयर की सेल्स हैं, स्किन की सेल्स हैं, ये सोमैटिक सेल्स हैं, ये रिप्रोडक्शन नहीं करती। लेकिन यहाँ पर हमने मेमोरी सेल को यूज़ करके रिप्रोडक्शन कराया है, तो ये सोमैटिक सेल क्लोनिंग है, ठीक है। बाकी सबने यहाँ पर येस कर दिया है और डॉक्टर सुमन ने इसका आंसर भी कर दिया है, very good. Yes, outside the body हम डीएनए की कॉपीज बना सकते हैं और उसके पीछे की जो मशीन होती है उसे हम कहते हैं पीसीआर मशीन। पीसीआर की जो फुल फॉर्म होती है उसे हम कहते हैं पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। अब मेरे स्टूडेंट्स अगर शुरू से सेशन देख रहे हैं तो वो समझ गए होंगे, पॉलीमरेज अभी सर ने पढ़ाया था, एक लेबर जो बिल्डिंग बना रहा है बिल्डिंग ब्लॉक्स लगा करके, तो पॉलीमरेज उन्हीं बिल्डिंग ब्लॉक्स को लगा लगा के अपनी सही जगह पर जोड़ता है, एक लेबर की तरह काम करता है, तो डीएनए पॉलीमरेज वहाँ पे यूज़ होता है, ठीक है। तो पॉलीमरेज चेन रिएक्शन बोलते हैं, अलग अलग करके न्यूक्लियोटाइड्स आते जाएंगे और उनको एक के पीछे एक जोड़ता जाएगा और कॉपीज बनाता जाएगा। पीसीआर ये कर सकता है, येस, बाकी सभी ने आंसर दिया, वेरी गुड आदित्य, तो ये आंसर बिल्कुल सही है। थेराप्यूटिक क्लोनिंग क्या है? अगर हम इसी चीज़ को जो मास ऑफ सेल बना था ना ब्लास्टोसिस्ट, उसको अगर हम यूज़ करें और स्टेम सेल्स बना लें, एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल्स, और किसी पर्टिकुलर हमारा ऑर्गन को बनाने में, किसी पर्टिकुलर प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करने में, लिवर, किडनी, ऐसे ऑर्गन्स को ठीक करने में या कैंसर की सेल्स को भी इनफैक्ट हटाने में इन स्टेम सेल्स का यूज़ किया जाए तो वो थेराप्यूटिक हो गया, ठीक है। और फिर बच्चा बॉर्न हो जाए तो वो रिप्रोडक्टिव हो गया। रिप्रोडक्टिव मैंने आपको पीछे बता ही दिया है। तो काइंड्स ऑफ क्लोनिंग भी I hope आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है, वेरी गुड। बाकी थ्योरेटिकल टॉपिक्स हैं, कुछ टॉपिक्स थ्योरेटिकल हैं, जैसे कि इंडियन बायोलॉजिकल डाटा सेंटर, ये नया बायोलॉजिकल डाटा सेंटर एस्टेब्लिश हुआ है। ये रीजनल सेंटर Biotechnology फरीदाबाद में एस्टेब्लिश किया गया है with collaboration to National Informatics Centre. Prelims का ये फैक्ट हो गया, याद कर लेना इसको एक बार, ठीक है। अब इसमें हो क्या रहा है, अपने आप में ये एक रिपोजिटरी है लाइफ साइंस के लिए डाटा को अपने सिस्टम में रखने की। जो भी डाटा जनरेट हो रहा है बायोलॉजिकल डाटा इंडिया के रिस्पेक्ट में, उसको एक जगह रखने के लिए ये पर्टिकुलर डाटा सेंटर एस्टेब्लिश किया गया है। बायोटेक प्राइड की गाइडलाइंस के अकॉर्डिंगली, अब ये बायोटेक प्राइड क्या है, ये अपने आप में एक दूसरा क्वेश्चन है प्रीलिम्स का, ठीक है। तो बायोटेक प्राइड में भी पढ़ा दूंगा गाइडलाइंस क्या होती हैं, लेकिन पहले देख लीजिए जल्दी से। इंडियन बायोलॉजिकल डाटा सेंटर ये मैंडेट करता है कि जो भी लाइफ साइंसेज में डाटा जनरेट हो रहा है उसको, जो भी पब्लिक, पब्लिकली फंडेड रिसर्च है सब जगह है, उस जगह से उठा करके हम इस पर्टिकुलर डाटा को क्या कर रहे हैं, एक जगह इकट्ठा कर रहे हैं। डन। स्टोर किस में करेंगे, एक सुपर कंप्यूटर में करेंगे। फोर पीटाबाइट पर्टिकुलर जो है इसका स्टोरेज होगा, बहुत ज़्यादा है ये। और ब्रह्म नाम का सुपर कंप्यूटर है। सुपर कंप्यूटर्स क्या है, क्वांटम कंप्यूटर्स क्या है, ये कंप्यूटर की क्लास में हम डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। सपोर्ट किसने किया, डीबीटी ने इसको सपोर्ट किया है। डाटा शेयरिंग किस बेसिस पे होंगी, फेयर नाम का एक एक्रोनिम है कि भाई findable, accessible, interoperable and reusable principles को हम फॉलो करेंगे डाटा शेयरिंग में। ये फेयर डाटा प्रिंसिपल्स जो हैं ये प्रपोज करे गए थे by the consortium of the scientist and organisation, ताकि हम reusability of the digital assets का सपोर्ट कर सकें, एक दूसरे को ध्यान रख सकें। प्योर थ्योरी है, सिंपल चीज़ें हैं, समझ में आ गई होंगी, दो मिनट लगे समझने में। बायोटेक प्राइड पर अगर क्वेश्चन आया तो समझ लीजिए, biotech promotion of research and innovation through data exchange, ये गाइडलाइंस 2021 की है। प्राइड की फुल फॉर्म समझ में आ गई, याद कर लेना, थोड़ा सा टाइम लगेगा, दो बार देख लेना, याद हो जाएगी। रिलीज बाय अगेन डीबीटी, ये गाइडलाइन एनेबल करती हैं एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन को, प्रमोट करती हैं रिसर्च एंड इनोवेशन को, और अपने आप में ये अक्रॉस द ग्रुप्स रिसर्च के लिए कोऑर्डिनेशन करती हैं। ये गाइडलाइंस एप्लीकेबल हैं ऑल बायोलॉजिकल डाटा के लिए। ये अगेन प्रीलिम्स का फैक्ट हो गया कि यहाँ पर लिख दे only for some things and only for few things. Cyber security के भी अगर इश्यूज होते, होते हैं फ्यूचर में, तो हम इसमें क्या कर सकते हैं, इस डाटा को, uh, मतलब डाटा को अगर आपको ये है कि आपका लॉस हो गया डाटा, डिलीट हो गई फाइल्स, तो आप साइबर थ्रेट से भी अपने आप को बचा सकते हैं। लेकिन फिर प्रॉब्लम वही है कि अगर इसी सेंटर पे ही साइबर थ्रेट या साइबर अटैक हो गया तो फिर क्या करोगे। तो ये क्रिटिकल इंफॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर आएगा, सी आई आई, ठीक है। एग्जाम्पल भी मिल गया तुम्हें सी आई आई का। चलो एक रिलेटेड न्यूज़ है, महाराष्ट्र कैबिनेट ने अप्रूव किया है gene bank project. Simple news है, ये बायो रिपोजिटरी है प्लांट रिजर्व्स के लिए और एनिमल रिजर्व्स के लिए, ठीक है। एनिमल रिजर्व्स में स्पर्म एंड एग्स का कलेक्शन, सीड्स का, प्लांट्स टिश्यू कल्चर्स का collection, Maharashtra is the answer. इसके साथ साथ नेशनल लेवल पर जो फैसिलिटीज एस्टेब्लिश हुई हैं उसमें एक एग्जांपल है आपका नेशनल जीन बैंक। ये नेशनल जीन बैंक जो है at National Bureau of Plant Genetic Resources Pusa, world का second largest refurbished gene bank है। याद रखना, again factual information, remember this, ठीक है। ऐसे ही नेशनल एनिमल जीन बैंक है, ये National Bureau of Animal Genetic Resources का करनाल में है। डन। तो दो फोटोग्राफ दे दिए मैंने आपको, याद रहेगा। इसके साथ साथ सीड वॉल्ट है अपना इंडिया का अलग से, और ये चांगला लद्दाख में है, ठीक है। ये सीड वॉल्ट जो है आप समझ सकते हैं कि जिस दिन दुनिया खत्म होगी उस दिन दोबारा से जब एग्रीकल्चर शुरू करना पड़ेगा और सीड्स की जरूरत होगी, तो वहां हमने डूम्स डे के लिए ये वॉल्ट बना करके रखा है। One day serve as a backup, और ये backup to the, uh, Svalbard global seed vault को भी बैकअप देता है एट the end. तो ये चांगला पे इस तरीके का हमने, uh, लद्दाख में 17,500 फीट पर है, और इसकी बेसिक ये माइनस चालीस डिग्री तक आपके सीड्स को प्रोटेक्ट कर सकता है। डन। अगेन एक थ्योरेटिकल क्वेश्चन, uh, जो बन सकता है, ये है biological research regulatory approval portal, bio R R A P, ठीक है। ये डिपार्टमेंट ऑफ Biotechnology ने डेवलप किया है to track the regulatory approvals for research proposals of single portal. एक ही पोर्टल पे आपको जो अगर, अ, वो लेने हैं approvals. Single route to direct the applications to regulatory agencies, single approvals होंगे। इससे क्या फ़ायदा होगा, इससे मोर क्रेडिबिलिटी आएगी टू बायोलॉजिकल रिसर्च, इससे इंटर डिपार्टमेंटल सिनर्जीज बढ़ जाएंगी, एफिकेसी आएगी हमारे सिस्टम के अंदर, और एजेंसीज जो अपना काम कर रही हैं उसकी फंक्शनिंग भी बेटर हो जाएगी। सिंपल थ्योरेटिकल एस्पेक्ट है। I hope जल्दी से देख लीजिए इसको, इतना ही काफ़ी है ये, इससे ज़्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अगला टॉपिक इंटरेस्टिंग टॉपिक है मॉलिक्यूलर मोटर का। What is molecular motor? Students, molecular motors ना एक्चुअली में, अ, इसके पीछे का जो अभी, अ, कॉन्सेप्ट है वो बता देता हूँ पहले तो मैं। अ, मॉलिक्यूलर मोटर जो है हमारी बॉडी में ऑलरेडी एग्जिस्ट करती हैं, ये ऑलरेडी एग्जिस्ट करती हैं। कहाँ एग्जिस्ट करती हैं? ये हमारी बॉडी में जो मसल मूवमेंट होते हैं, हमारी बॉडी में सेल डिवीजन होता है, वहाँ ये मॉलिक्यूलर मोटर्स काम करती हैं। मॉलिक्यूलर मोटर्स अपने आप में एग्जाम्पल दें तो कैसे मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन में अपना रोल प्ले करती हैं। जैसे कि हमारी बॉडी में बहुत सारे प्रोटीन्स होते हैं, उसमें से दो प्रोटीन्स मैं आपको बता रहा हूँ। एक है एक्टिन, एक है एक्टिन प्रोटीन और दूसरा है मायोसिन प्रोटीन। एक्टिन और मायोसिन नाम के प्रोटीन्स के इंटरेक्शन की वजह से हमारी मसल कॉन्ट्रैक्ट होती है या रिलैक्स होती है। डन। ये बेसिक डायग्राम है, ये, अ, अ, बेसिक आपका जो है ना सिंपल क्लास ट्वेल्थ की इलेवंथ की एनसीईआरटी से अगर आप मसल कॉन्ट्रैक्शन समझना चाहते हैं तो ये हमारे एक्टिन प्रोटीन्स होते हैं, है ना, अ, और ये बीच में जो ब्लू कलर से दिखा रखा है ये मायोसिन प्रोटीन्स हैं। आपस में इनके लिंकेजेस हो जाते हैं, ऐसे, अ, ग्रीन से दिखाता हूँ, ये लिंकेजेस हो जाते हैं। और फिर ये, अ, जो बैंड होता है पूरा का पूरा, ये सार्कोमियर जो मसल की यूनिट होती है उसे हम, अ, कॉन्ट्रैक्ट कर देते हैं और ये आपस में एकदम अटैच हो जाते हैं एक्टिन मायोसिन। ये भी हो पा रहा है मॉलिक्यूलर मोटर्स की वजह से। तो एक्चुअली में एक टर्म होता है जिसे हम बोलते हैं मॉलिक्यूलर ट्यूब्यूल्स या फिर हम बोलते हैं माइक्रोट्यूब्यूल्स। ये जो माइक्रोट्यूब्यूल्स होते हैं स्टूडेंट्स, ये इनसे ही मिलकर के ये एक्टिन या मायोसिन बनते हैं, ठीक है। ये माइक्रोट्यूब्यूल्स साइटोस्केलेटन का पार्ट है ये हमारे, एक तो बोन है, ऐसे ही ये छोटे-छोटे माइक्रोट्यूब्यूल्स मिलकर के इस तरीके के प्रोटीन स्ट्रक्चर्स बनाते हैं। तो ये जो मॉलिक्यूलर मोटर है, इस तरीके के मॉलिक्यूलर मोटर जो एग्जिस्ट करते हैं हमारे अंदर ऑलरेडी, उसको आर्टिफिशियली बनाया है साइंटिस्ट ने। यही सिंपल कॉन्सेप्ट है। तो ये मॉलिक्यूलर मोटर जो स्केल मोटर है, ये डीएनए ओरिगेमी मेथड से, ये मेथड अगर आपसे पूछा जाता है क्या होता है, तो इसमें जो पर्टिकुलर फोल्डिंग होती है डीएनए की टू डी और थ्री डी ऑब्जेक्ट्स की नैनो स्केल पर, इस मेथड को ओरिगेमी मेथड बोलते हैं। हमने मॉलिक्यूलर स्केल मोटर बनाए हैं।
ये क्लास ऑफ प्रोटीन्स हैं जो इंट्रासेलुलर सेल के अंदर मूवमेंट करने में रोल प्ले करते हैं। जो मूवमेंट होता है वो बेसिकली इस तरीके के प्रोटीन से होता है, डायनिन या काइनेसिन नाम के प्रोटीन्स। ये अपने आप में मॉलिक्यूलर मोटर्स हैं और ये कार्गो को लेकर के जा रहे हैं। मोटर हैं, कार्गो को ले जा रहे हैं। सर ये कार्गो क्या है यहाँ पर? ये कोई दूसरा प्रोटीन हो सकता है, ये कोई दूसरा सेल का ऑर्गेनल हो सकता है और इसके मूवमेंट के लिए, इस पूरी सेल में इसके मूवमेंट के लिए ये मोटर्स अपना रोल प्ले करते हैं। ये आगे जाकर के नीचे माइक्रोट्यूब्यूल से एक तरफ अटैच हो जाते हैं और जिन्हें जहाँ तक ले जाना है जिस चीज़ को, उसमें रोल प्ले करते हैं। बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट है। डन। एग्जाम्पल्स, ये मॉलिक्यूलर मोटर्स का एग्जाम्पल मैंने दे दिया। हमारी बॉडी में मसल कॉन्ट्रैक्शन और माइटोसिस या सेल डिवीजन में रोल प्ले करते हैं। तो मॉलिक्यूलर मोटर्स नाम का वर्ड अगर आपसे पूछा जाए तो अब आपको उसको समझने में दिक्कत नहीं होनी चाहिए। डन। अगला टॉपिक डिस्कशन का, ये पूरा एक टॉपिक है वैक्सीन। मुझे पता था कि स्टूडेंट्स वैक्सीन जरूर वर्ड बोलेंगे कि सर वो नहीं पढ़ाया, दो साल से तीन साल से क्वेश्चन आ रहा है, वैक्सीन का क्वेश्चन कभी भी आ सकता है, हमेशा हमें प्रिपेयर रहना है, मेंस में भी आ सकता है, मेंस में भी आ चुका है। तो अब न्यूज़ में क्या है वो पढ़ाऊंगा और न्यूज़ में पढ़ाने के बाद इस टॉपिक को पूरा डिटेल में ही पढ़ाऊंगा कि वैक्सीन कैसे बनते हैं, क्या है, ठीक है, शॉर्ट में। पहली बात तो न्यूज़ में जो आया है वो है एंटी कैंसर एमआरएनए वैक्सीन, ठीक है। ये एंटी कैंसर एमआरएनए वैक्सीन बनी है। एमआरएनए का मतलब होता है मैसेंजर आरएनए और आरएनए की फुल फॉर्म होती है राइबोन्यूक्लिक एसिड। डीएनए और आरएनए में मैं डिफरेंस बता चुका हूँ। ये जो वैक्सीन है ये बनाई है मॉडर्ना ने और एमएसडी मर्क एंड कंपनी ने, और इसमें कैंसर के अगेंस्ट ये वैक्सीन बनाई गई है। प्लस इसमें यह भी देखा गया है स्किन कैंसर के अगेंस्ट बनाई गई है। इसमें देखा गया है कि जो थेरेपी होगी इस थेरेपी में एक ड्रग को इंट्रोड्यूस किया गया है कीट्रूडा। इस नाम के ड्रग की इम्यूनोथेरेपी देते हुए हमने बहुत प्रॉमिसिंग रिजल्ट्स देखे स्किन कैंसर्स में। ये पूरी न्यूज़ है। इस न्यूज़ को डिटेल में समझने के लिए हमें टाइप्स ऑफ वैक्सीन समझना बहुत ज़रूरी है। तो इसमें एक एमआरएनए वैक्सीन भी आएगा, तो अलग-अलग वैक्सीन के टाइप्स को समझ लेते हैं। सबसे पहले वैक्सीन बनाने की अप्रोचेस क्या हैं। तो मैं ये एज्यूम कर रहा हूँ कि स्टूडेंट्स वैक्सीन क्या होती है ये आपको पता है। वैक्सीन किसी भी तरीके का बायोलॉजिकल एजेंट है जो आपकी बॉडी के अंदर जाएगा और जाकर के आपके इम्यून रिस्पॉन्स को बढ़ावा देगा कि क्यों ना भाई तुम एंटीबॉडीज़ बनाना शुरू कर दो। यही तो है वैक्सीन। अब अगर नेक्स्ट टाइम इसी तरीके का कोई बायोलॉजिकल एजेंट आपकी बॉडी में अटैक करने की कोशिश करेगा तो आपकी बॉडी में ऑलरेडी एंटीबॉडीज़ होंगी और उसे देख करके वो एंटीबॉडीज़ बहुत तेज़ी से और भी ज़्यादा बन जाएंगी। पहली बात तो होंगी ही और और भी बन जाएंगी, एंड फाइनली आपको वो इन्फेक्शन डिजीज़ कॉज नहीं करने देगा। वैक्सीन वो बायोलॉजिकल एजेंट है जो आपके एंटीबॉडीज़ के एंटीबॉडीज़ के बनाने को तो बढ़ा ही देता है, इम्यून रिस्पॉन्स को तो बढ़ा ही देता है, लेकिन डिजीज़ कॉज नहीं करता। तो वैक्सीन लेने से आपको डिजीज़ नहीं होगी, लेकिन इम्यूनिटी बढ़ जाएगी। ठीक है, नहीं समझ में आया तो बता दिया मैंने आपको वैक्सीन क्या होता है। वैक्सीन बनाने की तीन अप्रोचेज हैं। या तो आप पूरा का पूरा वायरस या पूरा का पूरा बैक्टीरिया ले लीजिए उठा करके, या फिर आप उसका कोई पार्ट ले लीजिए, जैसे कि सरफेस प्रोटीन्स ले लिया आपने, किसी पर्टिकुलर बैक्टीरिया के वायरस के सरफेस के प्रोटीन्स ले लिए बस, और वो उठा करके डाल दिए। तीसरा है जेनेटिक मटेरियल को यूज़ करना। तो जब सर आपको एंटी कैंसर के लिए एमआरएनए वैक्सीन बता रहे हैं तो मतलब वो कौन सी कैटेगरी में आएगा? जेनेटिक मटेरियल के रिस्पेक्ट में वैक्सीन बनाने वाली कैटेगरी में आएगा। डन। अब मैं चलता हूं इसमें कि होल माइक्रोब अप्रोच, ये जो मैंने आपको पीछे होल माइक्रोब अप्रोच पढ़ाया है, ये डब्ल्यू एच ओ की वेबसाइट से मैंने फोटोग्राफ ली है। इसमें और कौन-कौन से टाइप्स हैं पूरा ही पढ़ा देते हैं ना टॉपिक। पहला है इनएक्टिवेटेड वैक्सीन। इनएक्टिवेटेड वैक्सीन में क्या होता है, ऑर्गेनिज्म तो सर हमने पूरा लिया, लेकिन बस इतना काम किया कि उस ऑर्गेनिज्म को हमने मार दिया, उसको किल कर दिया, उसे इनएक्टिव कर दिया। इनएक्टिव करने के लिए हमने या तो केमिकल यूज़ किया, हीट यूज़ किया, रेडिएशन यूज़ किया, और हमने उस पर्टिकुलर माइक्रो ऑर्गेनिज्म को मार दिया, है ना। तो हम उसे मार करके पूरा पूरा अपनी बॉडी में डाल लेंगे और उस पूरे स्ट्रक्चर को देख करके हमारी बॉडी में एंटीबॉडीज बन जाएंगी। कोवैक्सीन इसका एग्जाम्पल है, बाकी फ्लू की वैक्सीन, पोलियो वैक्सीन भी इनएक्टिवेटेड वैक्सीन है। इनएक्टिवेटेड वैक्सीन से कभी भी डिजीज नहीं होगी क्योंकि वायरस या बैक्टीरिया मर चुका है। दूसरा है live attenuated vaccine. Live attenuated vaccine में क्या होता है, पूरा का पूरा ऑर्गेनिज्म जो हमने लिया है, बैक्टीरिया या वायरस जो भी लिया है जिसके अगेंस्ट हम वैक्सीन बना रहे हैं, ये जिंदा है, ये लाइव है, ठीक है। और अगर ये जिंदा है तो भाई ये डिजीज तो कॉज कर सकता है ना, लेकिन ये डिजीज कॉज ना करे इसलिए हमने पहले से ही इसे एटीन्यूएट कर दिया है। एटीन्यूएट मतलब वीक कर दिया है। तो हमने इसको इतना वीक तो कर दिया है कि ये डिजीज कॉज ना करे, लेकिन कभी-कभी ऐसी वैक्सीन 100 में से किसी एक जने को डिजीज कॉज कर सकती है। डन। जैसे, अ, एम एम आर वैक्सीन है, मीजल्स मम्स रुबेला की वैक्सीन है, ये एग्जाम्पल लाइव एटीन्यूएटेड वैक्सीन के हैं। दूसरा, अभी हम पूरा का पूरा होल माइक्रोब अप्रोच ही पढ़ रहे हैं, ठीक है। तीसरा है इसमें वायरल वेक्टर वैक्सीन। इस पे यूपीएससी क्वेश्चन पूछ चुका है पास्ट में, रिकॉम्बिनेंट वैक्सीन पूछ चुका है। वायरल वेक्टर वैक्सीन जो हो गए स्टूडेंट्स, ये वो हो गए जिसमें हम कोई एक वेक्टर लेंगे। वेक्टर जैसे कि एडिनोवायरस, कब पढ़ाया था मैंने ये, लास्ट क्लास में पढ़ाया हुआ है ये, अभी फोटोग्राफ में दिखा दूंगा। कोविशील्ड इसका एग्जाम्पल है। इस एडिनोवायरस, इस वेक्टर के अंदर हम कुछ जीन इंट्रोड्यूस कर देंगे और इस वायरस को भी हम क्या कर देंगे, थोड़ा सा एटेन्यूएट कर देंगे, इसको हम वीक कर देंगे। तो हम सेफ वायरस लेंगे कोई जो ह्यूमन बॉडी को इतना नुकसान नहीं पहुंचाता, उसके अंदर कुछ स्पेसिफिक पार्ट्स डाल देते हैं, प्रोटीन डाल देते हैं और उसे मिला करके अगर हम बनाएं तो वो बन जाएगा हमारा कोविशील्ड एग्जाम्पल। ठीक है, क्या करेंगे इसमें, ये पर्टिकुलर कोरोना वायरस है, इस कोरोना वायरस के स्पाइक प्रोटीन्स हैं, स्पाइक प्रोटीन्स हैं तो उन प्रोटीन्स को बनाने वाली कोई जीन भी होगी। इस पर्टिकुलर जीन को हम निकाल लेंगे और एक वेक्टर लिया हमने, ये वेक्टर आपका है एडिनोवायरस, ये चिंपैंजी का एडिनोवायरस है और इसे लेकर के हमने एज अ वेक्टर यूज़ किया और इन दोनों को मिला करके इस तरीके का एक पर्टिकुलर कॉम्बिनेशन बनाया। इसकी जीन ले ली और वो डाल दी हमने। अब यह यहाँ पर क्या हुआ, जब स्पाइक प्रोटीन्स की जीन हमने डाल दी तो यहाँ पर जो सरफेस प्रोटीन्स हैं वो कौन से आ गए, स्पाइक। ये वैक्सीन जब आपने अपनी बॉडी के अंदर डाली तो आपकी बॉडी में ये जो स्पाइक प्रोटीन्स हैं ये दिखने लगेंगे और दिखते के साथ ही आपकी बॉडी में जो टी सेल्स हैं, जो पर्टिकुलर टी सेल्स हैं इसे रिकॉग्नाइज करेंगी और जो बी सेल्स हैं वो इस तरीके की एंटीबॉडीज़ बनाना शुरू कर देंगी। So this is the basic concept of viral vector vaccine. इसके अलावा चलते हैं हम सब यूनिट अप्रोच पर। सब यूनिट अप्रोच में हम कह सकते हैं कि भाई बाहर के जो सरफेस प्रोटीन्स हैं उन प्रोटीन्स को यूज़ कर लो ना, पूरा ऑर्गेनिज्म यूज़ ही क्यों करना है। तो only using any specific part of the proteins और इनको लेकर के वायरस या बैक्टीरिया के हम कुछ पार्ट्स लेकर के अपना प्रोटीन बना वो बना लेते हैं, एंटीबॉडीज़ बना लेते हैं, वैक्सीन बना लेते हैं। वैक्सीन बना करके हम बॉडी में डालेंगे, उस स्पेसिफिक पार्ट को देख करके एंटीबॉडी बन जाएगा। ऐसा ही कुछ तो होगा जो ओरिजिनल वायरस के पास होगा या ओरिजिनल बैक्टीरिया के पास होगा, बॉडी में एंटर करेगा और फिर फाइनली हमारा जो है, जो एंटीबॉडीज़ होंगी वो उसको काउंटर कर लेंगी। आदित्य पूछते हैं which vaccine is more effective. देखो ये क्वेश्चन बहुत लॉजिकल है। इफेक्टिव तो साइंटिस्ट देख करके बनाते हैं, बिल्कुल सही बनाते हैं। मैं इनफैक्ट आपका आदित्य क्वेश्चन ही क्लियर कर दूं तो तुम मुझसे सीधे सीधे पूछना चाहते हो सर कोविशील्ड लगवानी चाहिए थी या कोवैक्सीन लगवानी चाहिए थी। अब तो लगवा चुके हो पहली बात तो, ठीक है, लेकिन इसमें कौन सा इफेक्टिव है वो डिस्कस कर रहे हो आप। मैं इसमें बता देता हूँ, इसका आंसर भी दे देता हूँ। स्पाइक प्रोटीन्स जब हमने लिए तो हमने पांच एपिटोप ही लिए थे जब हमने कोविशील्ड बनाई। एपिटोप क्या होता है, सरफेस प्रोटीन्स होते हैं, ठीक है ना। तो अगर इसमें पर्टिकुलर वायरस के अंदर स्पाइक प्रोटीन्स के अंदर म्यूटेशन हो जाए और म्यूटेशन होने की वजह से जो हमने प्रोटीन्स स्पेसिफिक एपिटोप्स लिए थे वो बदल जाएं, किसके अंदर, उस वायरस के अंदर, जो वायरस आपका आ, ये पर्टिकुलर वायरस अगर इसमें म्यूटेशन हो जाए और इसके स्पाइक प्रोटीन्स में चेंजेस आ जाएं, तो जब ये पर्टिकुलर वायरस, ये नया वाला वायरस आपकी बॉडी में एंटर करेगा तो आपकी बॉडी में जो एंटीबॉडीज़ हैं वो पुराने तरीके के एपिटोप्स के लिए तो तैयार थी, एंटीबॉडीज़ बन गई थी, लेकिन नए तरीके के स्पाइक प्रोटीन्स को वो शायद ना समझ पाएँ और एंटीबॉडीज़ यहाँ पर हो सकता है फेल कर जाएं। जबकि जब हम बात करते हैं इनएक्टिवेटेड वैक्सीन की, तो आपने पूरा का पूरा ऑर्गेनिज्म ही अपने अंदर डाल लिया है। इसका मतलब सरफेस प्रोटीन्स पर और भी तरीके के प्रोटीन्स होंगे जिसके अगेंस्ट एंटीबॉडीज़ बन गई होंगी जिनको देख करके। तो थ्योरेटिकली बोले, प्रैक्टिकली नहीं बोल रहा हूँ, थ्योरेटिकली बोले तो कोवैक्सीन बेटर होनी चाहिए कोविशील्ड से, लेकिन फिर वो स्क्यूड रिजल्ट्स हैं, अलग-अलग रिजल्ट्स हैं। वैक्सीन फिर इसमें बहुत सारे पैरामीटर हैं, देखो आ, आ, मतलब इसमें फिर वैक्सीन बनी कैसे है, वैक्सीन कितने दिनों बाद यूज़ करी गई, पर्टिकुलर इंसान की इम्यूनिटी कैसी थी, उनका खुद का जेनेटिक मेकअप कैसा है कि वो वैक्सीन को कैसे एब्जॉर्ब हो रहा है, मतलब इसमें बहुत सारे फैक्टर्स हैं। तो एक्चुअली में हम डाटा जब सामने आएगा तभी हम कंपेयर कर सकते हैं कौन सी बेटर है। थ्योरेटिकली बोलूँ तो Covaxin is better theoretically. Nucleic acid vaccine में हम जेनेटिक मेकअप लेंगे, डीएनए या आरएनए लेंगे। तो मतलब एमआरएनए वैक्सीन की जब हम बात करेंगे तो जेनेटिक वैक्सीन की बात करेंगे। दो तरीके की वैक्सीन और होती हैं, एक होती है टॉक्सॉइड वैक्सीन और एक होती है <coughs> कॉन्जुगेट वैक्सीन। इस कॉन्जुगेट वर्ड का मतलब होता है जब हम अलग-अलग डिफरेंट कॉम्पोनेंट कंपोनेंट्स को लेकर के बनाते हैं, क्लियर? तो वो होता है कॉन्जुगेट वैक्सीन। हो सकता है ना कोई पर्टिकुलर सब यूनिट प्रोटीन आपने लिया, लेकिन वो इतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं था कि बॉडी में एंटीबॉडीज़ बना सके, तो आपने कोई दूसरा पार्ट भी ऐड कर लिया ताकि एंटीबॉडीज़ बहुत तेज़ी से बन सके, तो वो कॉन्जुगेट है। टॉक्सॉइड वैक्सीन वो होती है कि मान लीजिए कोई बैक्टीरिया है या कोई वायरस है और बॉडी में आके वो आपके टॉक्सिन दे देता है और इस टॉक्सिन की वजह से कोई ऑर्गन फेलियर कर रहा है, है ना, ये हो सकता है ना, तो इस वजह से ये बैक्टीरिया या वायरस आप पे अटैक कर रहा होगा। हम क्या करते हैं, इस टॉक्सिन को लेकर के ही वैक्सीन बना लेते हैं। तो जब इनएक्टिवेटिंग दी टॉक्सिन, अगर हम किसी तरीके से इस टॉक्सिन को ही अटैक कर लें, टॉक्सिन भी तो प्रोटीन ही है, अगर हम इस टॉक्सिन को ही अटैक को रोक लें तो हमारे सिम्टम्स आएंगे ही नहीं, क्लियर। तो ये टॉक्सॉइड वैक्सीन होती हैं, अलग अलग वैक्सीन हैं, कैसे भी क्वेश्चन पूछे आप समझ जाओगे तुम। सीधे आते हैं अब एमआरएनए वैक्सीन पर जो न्यूज़ में है, क्लियर। एमआरएनए वैक्सीन के रिस्पेक्ट में आज न्यूज़ तो है एंटी कैंसर की, लेकिन पिछले साल न्यूज़ थी वैक्सीन कोविड कोरोना वायरस के रिस्पेक्ट में। कोविड नाइन्टीन के रिस्पेक्ट में भी एमआरएनए वैक्सीन बन चुकी है। और एमआरएनए वैक्सीन में होता क्या है, हम एमआरएनए लेते हैं। एमआरएनए आपको पता है डीएनए से बना होगा ट्रांसक्रिप्शन मेथड से। ये एमआरएनए प्रोटीन बनाएगा, तो हम क्या काम करते हैं, इस एमआरएनए को वैक्सीन की फॉर्म में बना करके अपनी बॉडी में डायरेक्टली डाल लेते हैं। जब मेरी बॉडी में ये एमआरएनए जाएगा तो ये बॉडी में जाकर के पहली बात तो डिग्रेड नहीं करेगा, इसी तरीके से इसको बनाया गया होगा और इनफैक्ट हमारी बॉडी में ये प्रोटीन्स बनाएगा। सर ये प्रोटीन्स कौन से हैं? मान लो ये प्रोटीन्स स्पाइक प्रोटीन्स हैं, तो ये स्पाइक प्रोटीन्स जैसे ही बनेंगे हमारी बॉडी में एंटीबॉडीज़ बन जाएंगी स्पाइक प्रोटीन्स को लेकर के, और नेक्स्ट टाइम जब कोई पर्टिकुलर वायरस एक्चुअल में वायरस आएगा हमारी बॉडी में अटैक करने की कोशिश करेगा, उसके पास भी तो स्पाइक प्रोटीन्स होंगे, और स्पाइक प्रोटीन्स के लिए तो ऑलरेडी हमने एंटीबॉडीज़ बना रखी हैं, तो हम इस वायरस को पनपने ही नहीं देंगे, हम पहले ही मार देंगे, तो डिजीज़ होगी। ठीक है, ये कॉन्सेप्ट है एमआरएनए वायरस का। अब देखो इसमें फोटोग्राफ के थ्रू क्या लिखा हुआ है, एमआरएनए पार्टिकल्स हमने डाल दिए, सेल के अंदर जाकर के ये एमआरएनए प्रोटीन बनाएंगे। देखिए स्पाइक प्रोटीन बन गए, एंटीबॉडीज़ बन गई, and this is the basic concept. ठीक है, तो एमआरएनए वैक्सीन कैसे काम करती है ये आपको समझ में आया। एमआरएनए वैक्सीन ये कोरोना वायरस के रिस्पेक्ट में है, लेकिन अब मैं पढ़ाऊंगा आपको एंटी कैंसर एमआरएनए वैक्सीन के बारे में। इसकी जो बेसिक न्यूज़ है वो आपको मैंने बता दी है और उसमें स्पेसिफिक हमने ड्रग भी यूज़ किया है। देखो एक्चुअली में ये वैक्सीन है नहीं, डायरेक्टली एंटीबॉडीज़ बनाएगी, ये एक्चुअली ऐसा है नहीं, ये इम्यून सिस्टम को ना बूस्ट कर रही है एक्चुअली में। ठीक है, तो हम क्या कर रहे हैं, हमने बिल्ड करा है वैक्सीन को, जहां रिसर्चर्स ने पहले तो पेशेंट के ट्यूमर्स के और हेल्दी इश्यूज का क्या लिया, सैंपल्स ले लिए। इसको बनाने के पहले उन सैंपल्स को एनालिसिस किया गया और जेनेटिक सीक्वेंसेस को देखा गया। पहले आप जेनेटिक सीक्वेंसेस देख लेंगे कि भाई ट्यूमर सेल में क्या जेनेटिक सीक्वेंस है। जेनेटिक सीक्वेंस, अब आपको जेनेटिक सीक्वेंस एक तो ये मिला, ये ट्यूमर की सेल से मिला। एक जेनेटिक सीक्वेंस आपको ये मिला जो हेल्दी सेल से मिला। इन दोनों जेनेटिक सीक्वेंस में ट्यूमर सेल है, इसका मतलब कहीं ना कहीं म्यूटेशंस हुए होंगे और ये म्यूटेशंस जिस जगह पर हुए हैं वो आइडेंटिफाई हो जाएगी। जिस जगह पर ये म्यूटेशंस हुए हैं जब उन्हें हम आइडेंटिफाई कर लेंगे तो हम आइसोलेट कर सकते हैं म्यूटेंट प्रोटीन्स को। मतलब हमारी बॉडी में वो पर्टिकुलर प्रोटीन्स जो इस तरीके की म्यूटेशंस के बाद बन रहे हैं उसे हमने आइसोलेट कर लिए। ठीक है, and isolate mutant protein associated only with cancer, क्योंकि वो ट्यूमर के साथ ही एसोसिएटेड है, हमने म्यूटेशन को आइडेंटिफाई कर लिया है और इस, इस इंफॉर्मेशन को हमने यूज़ किया वैक्सीन बनाने में।
समझ में आया? तो आपने एट द एंड इस एमआरएनए को यूज़ किया जो प्रोटीन बना रहा है, ये वाला एमआरएनए जो प्रोटीन बना रहा है, और ये mRNA specific to the mutation है जो ट्यूमर में उस सेल के अंदर उस जीन में हुई है। बस ये कॉन्सेप्ट है। इस चीज़ को आपने क्या काम किया, आ, उस तरीके के पर्टिकुलर ड्रग के साथ इसको क्लब करके यूज़ किया है। तो ये जो पर्टिकुलर ड्रग है ये क्या काम करती है, ये ड्रग एक्चुअली डिसेबल करती है उन प्रोटीन्स को जिन्हें हम कहते हैं प्रोग्राम डेथ वन, और ये ट्यूमर को हेल्प करती है कि वो इम्यून सिस्टम से बच करके निकल जाए। तो एक तरफ तो ये ड्रग काम करेगी जो इस तरीके के प्रोटीन पर एक्ट करेगी और इम्यून सिस्टम से ट्यूमर सेल को बचने नहीं देगी, और दूसरी तरफ आपने उन प्रोटीन्स को भी बना लिया जिसकी वजह से ये ट्यूमर की म्यूटेशन प्रॉब्लम हो रही है। तो इस तरीके से कैंसर सेल्स को डिस्ट्रॉय करने की कोशिश है। और जब ये इंजेक्ट किया जाता है पेशेंट के अंदर, तो पेशेंट की जो अपनी जब वैक्सीन इस तरीके की इंजेक्ट करी जाएगी जिसमें एमआरएनए होगा पर्टिकुलर, तो वो अपने आप में कॉपीज़ उसकी प्रोड्यूस करेगा, म्यूटेशंस के रिस्पेक्ट में रिकॉग्नाइज करेगा और म्यूटेशंस के प्रोटीन्स को, और उसकी एंटीबॉडीज़ बना करके उन प्रोटीन्स को डिस्ट्रॉय करेगा जो आपकी बॉडी में नुकसान पहुंचा रही थी, ये वाले प्रोटीन्स। डन। और दूसरी तरफ ये पर्टिकुलर ड्रग भी काम करेगा। इन दोनों के कॉम्बिनेशन को रिसर्चर्स ने बोला कि भैया स्किन कैंसर को हम डिटेक्ट कर सकते हैं, आइडेंटिफाई कर सकते हैं और स्किन कैंसर को प्रॉब्लम को बढ़ने से रोक सकते हैं, और उसका एक तरीके से ये क्योर है, तो ये वैक्सीन है। इस तरीके से mutations without the virus the body learns to fight the infection. ठीक है, तो ये जो म्यूटेशंस हैं जब उन्हें आपने हटा दिया, उनके प्रोटीन को हटा दिया, तो आपकी बॉडी फाइट करना शुरू कर देगी और इसमें ड्रग भी रोल प्ले करेगी। एक तरीके से ये डायरेक्ट वैक्सीन एंटीबॉडी नहीं बना रही, मतलब बना रही है तो इम्यून सिस्टम को बूस्ट करने के लिए, रादर देन कि वो जिस तरह से हमने कोरोना वायरस की बनाई है वैसे काम करे। ये डिफरेंस है थोड़ा सा, आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। मैंने कोशिश करी है इसको थोड़ा डिटेल में पढ़ाने की, लेकिन अगर आपको मान लीजिए डिटेल में नहीं भी समझ में आया तो ये ड्रग का नाम याद रख लेना। एमआरएनए वैक्सीन जनरली कैसे काम करती है, टाइप्स ऑफ वैक्सीन क्या होते हैं वो देख लो, उससे आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा अगर जनरल टॉपिक पे आया तो। ठीक है, रिकॉम्बिनेंट वैक्सीन पर यूपीएससी क्वेश्चन पूछ चुका है, तो रिकॉम्बिनेंट वैक्सीन में अगेन जेनेटिक मेकअप है, दो जीन है, uh, मतलब एक तरीके से आप जेनेटिक लेवल पर जो है uh, दो तरीके के जीन को मिक्स करके प्रोटीन बनाने की कोशिश कर रहे हैं, तो वो रिकॉम्बिनेंट वैक्सीन हो गई। डन, उस पर क्वेश्चन आ चुका है। लास्ट टॉपिक आज का जो मैं डिस्कस करूंगा अभी, और उसके बाद में कम से कम चार पांच क्वेश्चन आप पांच क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस करूंगा। I want you to answer those questions. Last topic जो मैं डिस्कस करूंगा वो है आरटीपीसीआर। आरटीपीसीआर पर यूपीएससी ने अभी तक क्वेश्चन नहीं पूछा है, पीसीआर पर क्वेश्चन नहीं पूछा है, तो आरटीपीसीआर एंड पीसीआर अभी तक पूछे नहीं गए हैं, लेकिन कभी पूछे जा सकते हैं। 2020 में, 21 में और आज भी ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है। कोविड नाइन्टीन डिटेक्शन में, डायग्नोसिस में बहुत बड़ा रोल है इनका। आरटीपीसीआर का फुल फॉर्म क्या है? पहली बात तो आरटी का मतलब है रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, कोरोना जो पर्टिकुलर वायरस है, इसका जो जेनेटिक मटेरियल है वो है आरएनए, और इसका जेनेटिक मटेरियल आरएनए है, तो इस आरएनए को पहले हम कन्वर्ट करते हैं डीएनए में और फिर इस डीएनए की बनाते हैं कॉपीज। ये कॉन्सेप्ट है, इसे हम कहते हैं आरटीपीसीआर। तो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम है एक, और जो आपका टॉपिक है डीएनए से एमआरएनए बनना, अभी जो मैंने पीछे बताया, उस टॉपिक का नाम क्या है? ट्रांसक्रिप्शन। तो ट्रांसक्रिप्शन को रिवर्स करना, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज मतलब अब आप उल्टा चल रहे हो, आरएनए से डीएनए बना रहे हो। समझ में आ गया रिवर्स ट्रांसक्रिप्ट? अब यही नहीं समझ में आएगा, एक्चुअली यही पूछ लिया ना अगर यूपीएससी ने, तो आधे से ज़्यादा लोग गलत करके आएंगे, आरटी का मतलब ही नहीं पता। रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज नाम का एंजाइम है जो उल्टा चल रहा है, आरएनए को डीएनए में कन्वर्ट कर रहा है और उसकी कॉपीज बना रहा है। डीएनए की कॉपीज बनाने का जो इंस्ट्रूमेंट है, जो मशीन है, जो सिंपल लेबोरेटरी में रखी होती है, उसका नाम है पीसीआर, उसे हम कहते हैं पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। डन। अब आपका नेजल स्वैब लिया जाएगा, नेजल स्वैब से आरएनए एक्सट्रैक्ट किया जाएगा। ये इसमें वायरस अगर होगा तो वायरस का आरएनए आ जाएगा, वायरस अगर नहीं होगा तो वायरस का आरएनए नहीं आएगा। अगर मान लेते हैं वायरस है तो है तो रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन लगा करके उसकी डीएनए बना लिया हमने। इस तरीके के डीएनए को हम बोलते हैं कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए। डन। कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए को लगा करके अब हम इसकी एम्प्लीफिकेशन करेंगे। एम्प्लीफिकेशन करते हुए जो पॉलीमरेज है, डीएनए पॉलीमरेज, उसके साथ हम एक डाई लगा देंगे। ये डाई का क्या काम करेगी, जैसे जैसे डीएनए मल्टीप्लाई करता जाएगा ये डाई अपना कलर, अपना रिस्पॉन्स शो करता जाएगा। ठीक है, इसे हम बोलते हैं, अ, बेसिकली, अ, रिपोर्टिंग हो रही है, रिपोर्टर जीन लगा दिया हमने पीछे। ठीक है, एक डाई रिपोर्टर रिपोर्टिंग के लिए। अगर इसमें आपका ये कलर दिखता जाता है तो ये कलर जैसे जैसे दिखता जाएगा तो पता लग जाएगा कि भैया पेशेंट के अंदर आरएनए था, आरएनए से रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन हुआ, कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए बना, इसकी कॉपीज बन रही हैं, इसका कलर आ रहा है। और कलर अगर नहीं आएगा तो मतलब आपके अंदर आरएनए नहीं था, आपके अंदर इन्फेक्शन नहीं है, आपको कोविड नहीं है। और यहाँ पर पॉजिटिव का मतलब कोविड है। तो कॉन्सेप्ट जिस पर यूपीएससी पूछेगा वो पूरा नहीं, वो है आरटीपीसीआर। उसमें आरटी का मतलब और आरटी का मतलब रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, आरएनए से कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए बनाना, बस ये कॉन्सेप्ट है। ठीक है, तो यहाँ पर ये वाला टॉपिक फिनिश होता है। कोई डाउट है तो आप पूछिए। जिन स्टूडेंट्स ने सेशन को देखा है और जिन्होंने नहीं भी देखा है, मैं चाहता हूं कि अब आप एक एक करके इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करें और फिर हम इन क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। ये पर्टिकुलर जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपका क्रिस्पर केस नाइन से रिलेटेड है, क्रिस्पर केस नाइन से रिलेटेड है। ठीक है, दो स्टेटमेंट आपको दिए हैं। पहला स्टेटमेंट ये कहता है कि क्रिस्पर केस नाइन एक यूनिक टेक्नोलॉजी है जो एनेबल करती है जेनेटिस्ट को और मेडिकल रिसर्चर्स को कि वो एडिट करे पार्ट्स को of the genome by removing, adding और altering sections of the DNA sequence. ठीक है, तो ये आपका पहला स्टेटमेंट है। दूसरे स्टेटमेंट में आपको इसकी फुल फॉर्म दी हुई है, आपको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट इसमें करेक्ट है। तो देखिए स्टूडेंट्स, इसमें जो पहला स्टेटमेंट है वो बिल्कुल सही है।
ये बात तो सही है, पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि ये अपने आप में removing, editing, altering sections of the DNA sequence के लिए रोल प्ले करता है। लेकिन दूसरा स्टेटमेंट आपका क्या है, गलत है। बाकी सभी स्टूडेंट्स का यहाँ पे जो आंसर्स आ रहे हैं बिल्कुल सही है। ये एक्रोनिम इसका है ही नहीं, क्लस्टर्ड रेगुलेटेड लिखा हुआ है यहाँ पर, जबकि रेगुलरली इंटरस्प्लाइस्ड नहीं है, इंटरस्पेस्ड है, शॉर्ट पैटर्न नहीं है, शॉर्ट पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस है। ठीक है, तो ये आपका आंसर इसमें क्या बन जाएगा, A is the right answer. ठीक है, इसका आंसर ए है, बिल्कुल सही है। तो आदित्य ने भी इसका आंसर सही किया, this is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करिए कि ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट से रिलेटेड है। Let's solve this question. इसमें आपको तीन स्टेटमेंट दिए हैं स्टूडेंट्स, और तीन स्टेटमेंट्स में आपको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट इसमें करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है, जल्दी से सॉल्व करिए स्टूडेंट्स, इसमें आ, आ, मैं चाहूँगा कि आप खुद से ही सॉल्व करें, और सॉल्यूशन सुन ही लिया तो फ़ायदा क्या, आपको मैं दे ही रहा हूँ टाइम, थर्टी सेकेंड्स का टाइम दे रहा हूँ। जल्दी से पढ़िए क्वेश्चन को सॉल्व करिए। अ, इस प्रोजेक्ट में different types of method use होते हैं, जैसे कि sequence annotation and bioinformatic methods. अब पढ़ाया नहीं है सर ने, है ना, होता है नहीं होता कुछ नहीं पता तुम्हें, ऐसा एग्जाम में भी होने वाला है, तैयार रहो उन चीज़ों के लिए। अ, ये प्रोजेक्ट जो है टोटल नंबर ऑफ जीन्स जो है डिटरमाइन करता है तीन हज़ार। ये coordinated by the National Institute of Health USA and Department of Energy and USA. ठीक है, तो ये तीन स्टेटमेंट है, किसी ने आंसर, अ, अ, और कुछ नहीं किया है, तीनों ने ही आंसर बी लिखा है। किसी को चेंज करना है अपना आंसर तो चेंज कर लीजिए। देखिए स्टूडेंट्स, पहला स्टेटमेंट एक्चुअली बिल्कुल सही है। अब ये सीक्वेंस एनोटेशन क्या होता है ये पढ़ा देंगे अभी आपको, मैं पहले ये बता दूं कि ये स्टेटमेंट सही है। दूसरा स्टेटमेंट में प्रोजेक्ट में टोटल जीन्स डिटरमाइन जो करी गई, the total number of genes was determined three thousand, ये एक्चुअली थ्री थाउजेंड नहीं है, ट्वेंटी थाउजेंड अप्रॉक्सीमेट है। तो ये second statement is wrong. Second गलत होते ही ये दोनों आंसर्स एलिमिनेट हो जाते हैं। एंड येस, इसमें ये तीसरा स्टेटमेंट सही है, ये तो मैंने अभी आपको पढ़ाया है। तो तीसरा स्टेटमेंट सही होने के साथ साथ ये आंसर बी हो जाता है। लेकिन मान लीजिए अगर आपको ये पहला स्टेटमेंट नहीं भी आता था तो कैसे सॉल्व करते? अगर पहला स्टेटमेंट नहीं भी आता है, आरती आपका आंसर यहाँ पे गलत हो जाता है, डी नहीं है इसका आंसर। अगर आपको ये स्टेटमेंट नहीं भी आता तो भी कम से कम थ्री तो सही है ना, तो या तो ये दोनों आंसर हैं, ये तो है ही नहीं आंसर। और सेकंड में अगर आपको याद है तो आप एटलीस्ट इनमें एलिमिनेट कर सकते हैं। तो अगर आपको पहला स्टेटमेंट नहीं भी आता था तो भी दोनों में ही पहला स्टेटमेंट आ रहा था, तो इतना तो आप क्लोज, अ, एलिमिनेशन टेक्निक से भी पहुंच सकते हैं। ठीक है, तो आपका आंसर क्या है, one and three, B is right answer. दो अप्रोच होती है ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट की, जल्दी से बता देते हैं। पहली अप्रोच होती है एक्सप्रेस्ड सीक्वेंस टैग्स और दूसरी अप्रोच होती है सीक्वेंस एनोटेशंस। ये दोनों डेफिनेशन अगेन मैंने एनसीईआरटी से उठाई हैं, तो यूपीएससी भी ऐसी ही डेफिनेशंस हो सकता है उठाए। एक्सप्रेस्ड सीक्वेंस टैग्स में हम कोशिश करते हैं कि जितनी जीन्स हैं उनको आइडेंटिफाई करें और फिर उन जीन्स को ही सीक्वेंस करें।
जबकि सीक्वेंस एनोटेशन में हम पूरा का पूरा जीनोम ही सीक्वेंस कर डालते हैं, चाहे जीन सीक्वेंस कोई हो रही है, मतलब आ, आपकी जो है कोई ऐसा एरिया जो जिस जो जीन नहीं भी है, जो प्रोटीन नहीं भी बना रहा, हम उसे भी सीक्वेंस कर रहे हैं, हम पूरा जीनोम सीक्वेंस कर रहे हैं। तो ये जो दो टेक्निक्स हैं इसमें सीक्वेंस एनोटेशन आपसे पूछा गया था, तो ये ब्लाइंड अप्रोच है। Coding region and non coding region. Coding region जो पर्टिकुलर जीन प्रोटीन बनाती है उसे हम कहते हैं कोडिंग रीजन। नॉन कोडिंग जो जंक डीएनए हो गया, प्रोटीन नहीं बना रहा है, ठीक है, सब कुछ आप कर रहे हो सीक्वेंस। चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, जल्दी से सॉल्व करिए इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन में पेयर दे रखे हैं आपको। पहला पेयर Biotechnology है, टाइप्स और कलर ऑफ Biotechnology, अगेन मैंने पढ़ाया नहीं है, इसका मतलब ये थोड़ा ना है कि आपको जो है पूरा सेशन जो पढ़ा उसी में से क्वेश्चन आएगा, क्वेश्चन तो कुछ भी आएगा ना। Apply your knowledge, apply your mind, topic पढ़ लिया है, एरिया ऑफ स्टडी। मैं ये नहीं कहता कि तुम्हें एग्जैक्ट आंसर आता होगा, मैं ये जानता हूँ कि चार ऑप्शन में से तुम कोई ना कोई एक ऑप्शन एलिमिनेट कर सकते हो। अगर तुम इतनी काबिलियत रखते हो तो तुम्हारे चांसेस 33% बढ़ जाएंगे और फिर आप दो ऑप्शंस तक आ गए तो 50% तक आप आंसर को करेक्ट कर सकते हो। So this is how we do it. इसमें आपने आंसर क्या दिया है आदित्य? थर्ड क्वेश्चन का आंसर आपको लग रहा है बी, तो इसका मतलब आपको लगता है दो पेयर हैं जो कि सही हैं, ठीक है। चलिए ठीक है, बाकी स्टूडेंट्स का आंसर देखते हैं। एक है गोल्ड Biotechnology, इसे कॉम्पिटिशनल बायोलॉजी कहते हैं क्या। एक है रेड Biotechnology, ये बायोफार्मा से रिलेटेड है, मतलब मेडिसिन Biotechnology से रिलेटेड है। टू इज करेक्ट, बाकी नहीं पता। अच्छा टू इज करेक्ट, बाकी नहीं पता, मतलब ये वाला करेक्ट है, ठीक है, देखते हैं। Yellow biotechnology and violet, violet biotechnology. चलो सबसे पहले तो मैं स्टूडेंट्स आपको अलग-अलग टाइप पढ़ा देता हूँ, जिसमें सबसे कॉमन क्या है, ब्लू Biotechnology, मैरीन और एक्वेटिक, इतना तो समझ गए। रेड Biotechnology मेडिकल बायोफार्मा से रिलेटेड है। ग्रीन Biotechnology इजी है, ये तो एग्रीकल्चरल प्रोसेस से होगा, तो ये इजी वाली चीज़ है, यूपीएससी पूछता नहीं है, वो तो परेशान करने के लिए बैठा है। लेकिन वाइट Biotechnology ये इंडस्ट्रियल यूसेस के लिए, जैसे इंसुलिन का प्रोडक्शन बताया था ना सर ने एग्जाम्पल, ये, अ, वाइट Biotechnology उससे रिलेटेड है। तो अब आप देखिए वाइट कहाँ आ रहा है, अ, ये इंडस्ट्रियल बायोटेक के लिए यहाँ वाइट होना चाहिए था, येलो नहीं होना चाहिए था। इसका मतलब थ्री गलत है, और जैसे ये गलत हो गया इसका मतलब ऑल ऑफ द पेयर गलत है, ठीक है। और एक आपका येलो Biotechnology जो होता है वो इंसेक्ट से रिलेटेड होता है, तो आपका all of the above answer सही नहीं है और वन तो है ही, तो तीनों में से आंसर सही देखने पड़ेंगे। तो अब आपका आंसर और नहीं आ रहे हैं और कोई स्टूडेंट अटेम्प्ट नहीं कर रहा है, कोई बात नहीं, मैं आंसर बता देता हूँ इसका। गोल्ड Biotechnology बिल्कुल सही है, ये, ये कॉम्पिटिशनल बायोलॉजी से रिलेटेड होता है स्टूडेंट्स। और वायलेट Biotechnology भी सही है, ये पेटेंट पब्लिकेशन और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट से रिलेटेड होता है। इसमें सिर्फ थर्ड वाला पॉइंट येलो Biotechnology ही गलत है, इसका मतलब तीन पेयर्स इसमें सही हैं।
ठीक है, ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में आएँगे, आ सकते हैं, तैयार रही है, तैयार रही है और अपनी नॉलेज को यूज़ करने की कोशिश करिए। कोई बात नहीं, गलती हो रही है लेकिन यहाँ लर्निंग भी हो रही है, ये पक्का है। जल्दी से इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। पीसीआर पर एक बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन बनाया है मैंने, ताकि एग्जाम में अगर पीसीआर पर क्वेश्चन आया तो आप इसको कैसे सॉल्व करेंगे, देखते हैं कौन इसका आंसर करेगा। पीसीआर पोटेंशियली यूटिलाइज्ड इन, पहली बात diagnose genetic diseases, detect low level of viral infections, analyse the minute traces of the blood. Three pairs correct, last not known. Okay, जल्दी से इसको सॉल्व करिए इस क्वेश्चन को कि किसमें इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो देखिए डायग्नोसिस के लिए तो है ही, क्योंकि अगर आपके आप आ, किसी टीबी पेशेंट का अगर आप चाहते हैं कि टीबी पेशेंट को आप डायग्नोसिस करें कि उसको टीबी है या नहीं, तो वो तो हम कर ही सकते हैं, क्योंकि उस, उसको अगर टीबी होगा तो उसके अंदर बैक्टीरिया होगा, और जब उसके सैंपल से हम डीएनए निकालेंगे तो डीएनए को एम्पलीफाई करना ही तो हुआ, और डीएनए एम्पलीफाई करेगा तो बैक्टीरिया जो टीबी के अंदर, अगर टीबी है तो बैक्टीरिया है, और बैक्टीरिया का जो डीएनए है वो एम्पलीफाई हो रहा है, तो एम्पलीफिकेशन टेक्निक से हम डायग्नोसिस कर सकते हैं। इसमें कोविड भी एग्जाम्पल है, तो वन तो आएगा ही, तो मतलब ये आंसर नहीं है, ठीक है, सॉरी ए, ओके चलो let's see. To detect low levels of viral infection, ये भी आपको पता ही है, क्योंकि वायरल इन्फेक्शन अगर लो भी है, ठीक है, you are changing your answers, okay no problem. अगर वायरल इन्फेक्शंस लो भी हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, हमें तो सिंगल छोटा सा अमाउंट ऑफ डीएनए भी मिल जाए ना तो भी हम उसकी कॉपीज़ बना करके उसको चेक कर सकते हैं। यही पीसीआर की सबसे बड़ी एडवांटेज भी है। तो माइन्यूट ट्रेसेस ऑफ ब्लड मिल जाएँगे तब भी पीसीआर से हम कर सकते हैं, वायरल इन्फेक्शन भी लो होगा तब भी कर सकते हैं। आंसर ईजी है इसका, all of the above statements are correct, ठीक है। माइन्यूट ट्रेसेस ऑफ ब्लड भी मिलेगा ना, तो ब्लड की एक सेल भी अगर मिल गई तो उस एक सेल से भी डीएनए निकाल करके हम आराम से Biotechnology में इस डीएनए को आराम से पीसीआर टेक्निक से एम्पलीफाई कर सकते हैं। तो फॉरेंसिक्स में यही होता है, इतना सा ड्रॉप भी मिल गया ना अगर ब्लड का, तो फॉरेंसिक्स Biotechnology में भी पीसीआर यूज होता है। Coming to the last question of the session, जल्दी से इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए। जेनेटिकली मॉडिफाइड जो मस्टर्ड क्रॉप है developed in India with this reference statement है, और दो स्टेटमेंट आपके सामने है, आपको सॉल्व करके बताना है कौन सा स्टेटमेंट इसमें सही है, ठीक है। <coughs> जल्दी से मैं आपको वन मिनट दे रहा हूँ, सॉल्व करिए इस क्वेश्चन को। It is commercial use shall be under Indian Council of Agricultural Research ICAR supervision, और सीड एक्ट के थ्रू ये रेगुलेट होगा, और जेनेटिकली मॉडिफाइड मस्टर्ड में जीन्स में अलाउ करेगा plants to self pollinate and not the cross pollination. कौन सा स्टेटमेंट इसमें सही है स्टूडेंट्स? डेफिनेटली इसमें स्टेटमेंट नंबर टू तो बिल्कुल सही है। आरती ने भी इसका आंसर बी लिखा है, विशाल ने भी बी लिखा है, वेरी गुड। जो स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं एटलीस्ट वो लर्न कर पा रहे हैं चीज़ें, वेरी गुड एक्चुअली।
सेकंड स्टेटमेंट सही है, तो यहाँ पर ये सेकंड सही है, लेकिन पहला गलत क्यों है? क्योंकि यहाँ पर सर ने क्या लिख दिया है स्टेटमेंट में, सेल्फ पॉलिनेशन को यहाँ पर अलाउ करेगा। अरे याद करो बार्नेज नाम की जीन, वो जीन तो मेल स्टेराइल प्लांट्स बनाती है और वो इसीलिए करती है क्योंकि ताकि सेल्फ पॉलिनेशन नहीं हो सके और क्रॉस पॉलिनेशन हो। तो पहला स्टेटमेंट यहाँ पर गलत है, दूसरा स्टेटमेंट सही है। तो answer to your question is B.